जो ट्राई करेगा उसी का कुछ होने वाला है, क्योंकि लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं। हम्म, आइए बात करते हैं आगे। तो आज कुछ गले में भी प्रॉब्लम है, आप महसूस कर रहे होंगे साथियों। इसका मान तो मैं आपको बताऊंगा, टॉपिक आज का जो है पहले उसको भी बता देता हूं। एक और बता दीजिए, एक और बता दीजिए, वन अपान फाइव को प्रतिशत में बदलिए। अगर वन अपान फाइव को हम परसेंटेज में चेंज करें तो कितना परसेंटेज आएगा बताइए। इसके आंसर में परसेंटेज का चिन्ह लगेगा, लेकिन इसमें नहीं लगेगा। हाँ, आज का टॉपिक क्या है, अ, इधर साइड में लिख देता हूँ। टॉपिक क्या है भाई, ये सब पहले से लिखा रहना चाहिए था। टॉपिक है आज अध्याय नौ। हाँ, अध्याय नौ में आप पढ़ेंगे सजातीय विजातीय बीजगणितीय व्यंजकों का बोध। कुल मिला के आप ये जान लीजिए कि सजातीय पद, विजातीय पद, यानी लाइक टर्म्स और अनलाइक टर्म्स, ये मुख्य रूप से हम पहले समझेंगे। अनलाइक, यहाँ लाइक और अनलाइक का मतलब कुछ अलग है, जो हिंदी लिखा है उसी से। ठीक है, इसमें सबसे पहला जवाब दिया है जो, उनका नाम है, मैं जरूर बोलूंगा, जो सही तरीके से बताएं उनका नाम नितिन वर्मा है। वैसे तो दीपेंद्र ने बताया लेकिन इनका गलत है तरीका थोड़ा सा। अ, पूजा मिश्रा जी आपका भी सही है, और नैतिक बिमलेश और सुप्रिया त्रिपाठी जी गुड इवनिंग। चलिए, हटाना है तो हमेशा सौ से भाग करते हैं, तो हम इसे ट्वेंटी अपान हंड्रेड करेंगे, बस यही इसका आंसर है। ठीक है, इसे काट पीट दीजिए, जो कटे तो एक बटा पाँच आएगा। इसको ऐसे ही छोड़ देंगे इसी दशा में। ठीक है, इसको परसेंटेज में चेंज करना है तो प्यारे साथी मैंने बताया था परसेंटेज में बदलने के लिए आपको सौ से मल्टीपल करना होता है। ये काट दीजिए, जो आंसर आएगा इसमें परसेंटेज का चिन्ह जरूर लगाना, अगर नहीं लगाएंगे तो वैसे होगा जैसे किसी की शादी की बारात तो जा रही लेकिन दुल्हा नहीं जा रहा है, तो शादी किससे होगी, अधूरा हो जाएगा सिस्टम। इसी तरीके से इसमें परसेंटेज लगाना जरूरी है। जो लोग नहीं लगाते हैं, ट्वेंटी लिख देते हैं, परसेंटेज का चिन्ह नहीं लगाएंगे, उनका उत्तर गलत है। समझ रहे हो ना? प्रीति क्रिएशन। चलिए टॉपिक पे बात करते हैं, सजातीय विजातीय पद क्या होते हैं आखिर, इसमें से कौन कौन इसे जानता है?
सजातीय विजातीय पद आप जानते हैं कि नहीं? देखिए जातीय, मुझे ज़्यादा हिंदी तो नहीं आती लेकिन इसमें थोड़ा सा एक निकल रहा है, आप यहाँ समझिए। आजकल जो माहौल है विशेष रूप से उत्तर प्रदेश में, किसी के हम बुराई और बड़ाई नहीं करेंगे, जाति धर्म का बहुत बड़ा है। क्यों है? क्योंकि चुनाव है। आप कहोगे ये बात काहे वहां ले जा रहे हो, ये पढ़ाई वाली बात है, राजनीति काहे कर रहे हो? देखो भैया, राजनीति से ही देश चलता है, कानून बनते हैं, सिस्टम चलता है। राजनीति नहीं करोगे तो महामूर्ख हो, बुरा नहीं मानना, करनी चाहिए, ठीक है। हाँ, तो सजातीय क्यों बता रहा हूँ सुनिए। यहाँ पर जाति धर्म के आधार पर लोग वोट देते हैं, मंदिर मस्जिद के नाम पे वोट देते हैं, बाद में महामारी आती है तो मंदिर के लिए लड़ाई करते हैं, उसके लिए हॉस्पिटल के लिए बेड नहीं मिलता है। ये मूर्खता वाली बात है क्योंकि अशिक्षा जो है देश में बहुत ज़्यादा है। सरकार चाहती भी है, ऐसा नहीं है कि तुम अशिक्षित बने रहो, रैलियों में भीड़ बढ़ती रहे, वो बात अलग की है, उसको छोड़िए। हाँ, तो सजातीय का मतलब समान जाति, हाँ, जैसे यादव हैं तो वो सब यादव यादव कहते हैं ना, सुने नहीं हो? अगर यादव हैं तो अखिलेश की पार्टी के हैं, हाँ, मुस्लिम है तो अखिलेश की पार्टी के हैं। ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, चैनलों पे देखिए, वोट बैंक वाले में, हाँ, जो क्षत्रिय हैं, ब्राह्मण हैं या और भी तरह के लोग हैं, वो बीजेपी वाले पार्टी के हैं। जो लोग दलित समाज से आते हैं वो मायावती जी की पार्टी के हैं, सुना है ना? मतलब ये लोगों की मान्यता है, जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए, क्योंकि इसमें नेता चुना जाता है, जीजा और बाप नहीं बनाते हैं, रिलेशन जाति देख के नहीं बनाना चाहिए। इसमें पाँच साल के लिए बनाया जाता है देश के विकास के। ये बात क्यों कर रहे हैं? क्योंकि यहाँ इससे संबंधित है। सजातीय का मतलब समान जाति के, समान जाति के कैसे, आइए बताते हैं। देखिए इधर, इसमें साथियों बीजगणितीय व्यंजकों में समान जाति खोजी जाती है, इंसानों में नहीं। वो कैसे? देखिए, जैसे मैंने एक लिखा, समझना यहाँ पर, ए ए में मैंने लिखा तीन एक्स वाई जेड और बी वाला मैंने लिखा तीन, मान लो तेरह लिख दिया और यक्स स्क्वायर वाई जेड। तो आप ये बताइए, क्या ये दोनों सजातीय हैं? हम्म, ए और बी सजातीय हैं? अगर हाँ तो बोलिए यस, आप लोग फट से बोलिए वाई, नहीं है तो यन। ये दोनों सजातीय हैं। देखिए इसमें क्या क्या देखा जाता है मुख्य रूप से, हम वो बात बताएंगे आपको। आइए इधर समझिए, मैं देखूंगा कौन बोल रहा है यस। आ, सबसे पहला जवाब जो आया है आ, वो आया है योगेंद्र सिंह का, और क्यूट फिजा खान इन्होंने गलत बताया, योगेंद्र ने सही बताया है, ठीक है।
ये दोनों सजातीय नहीं हैं। क्यों नहीं है? देखिए, इंसानों वाली जो राजनीति बताई उसमें तो सिर्फ जाति देखा जाता है, हुँ? लेकिन ये मैंने नहीं बताया कि धर्म भी देखा जाता है ना। आप कहोगे ये जाति धर्म की बात काहे बता रहे हो यहाँ पे, क्योंकि ये मुद्दा कुछ ऐसे ही है और इस माहौल में आपको ज़्यादा समझ में आएगा, मैं इसलिए ये मुद्दा उठा रहा हूँ। हाँ? थोड़ा सा रुकिएगा भैया, कहाँ गया वो यार, मिल जा भाई। हम्म, मिल गया, ठीक है। अरे यही तो इसमें क्या क्या देखा जाता है सजातीय पद के लिए भाई, थोड़ा सा रुकिएगा, क्षमा चाहते हैं। नंबर एक, इसमें चेक करते हैं हम लोग, समान चर होना चाहिए, मतलब जो वेरिएबल्स हैं वो इक्वल होना चाहिए, ठीक है। और नंबर दो, इसमें घातें भी समान होना चाहिए। अब राजनीति से आ जाओ दूसरे सिस्टम में, जैसे किसी की शादी ब्याह होती ना आजकल हमारे देश में, शादी जाति के नाम पर की जाती है, पैसा रुपया देख के की जाती है। वो कहाँ मैं पढ़ा था, बेटियां बेही जाती हैं खेतों पर, दौलत पर, धन पर, दहेज पर, लेकिन बेटियां बेही नहीं जाती हैं अपने प्रेमियों के साथ। समझ रहे हैं ना, ये समाज की मान्यता है। तो फिलहाल वो बातें अलग हैं। हाँ, समान चर समान घात, ये मैं शादी से क्यों जोड़ा, क्योंकि देखिए जब शादी वादी भी मान लो होती है तो मुख्यमंत्री की शादी किसी रिक्शा चलाने वाले घर तो होगी नहीं। बताइए कभी ऐसा संभव है? अगर कोई मुख्यमंत्री है, सीएम है, तो उनकी शादी रिक्शा वाले घर नहीं होगी, यानी उनकी पावर भी देखी जाती शादी ब्याह में, एक नॉर्मली थोड़ा इक्वल होनी चाहिए। हम्म, अगर कोई बड़े राज घराने का है तो बहुत कम ही मिलेंगे जो बहुत निम्न जगह पे शादी कर लें, है ना। तो क्या क्या देखा जाता है, जाति भी देखा जाता है और पावर भी देखी जाती है। पावर का मतलब घात, यहाँ पढ़ाई वाला से जोड़ें तो समझ रहे हैं ना। तो समान होना चाहिए, चर और घाते दोनों समान होना चाहिए तो सजातीय है। अगर ये दोनों समान नहीं है तो सजातीय नहीं है। उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे, कभी नहीं भूलेंगे। अगर आपने थोड़ा सा वैलेंटाइन डे से दिल बचा के इधर भी लगाया होगा तो हम्म, समझ रहे हैं ना, समझ गए। तो इनमें चर तो समान है, चर जानते हैं आप लोग कि नहीं? कितने लोग ऐसे हैं जो चर नहीं जानते? चर का मतलब घास चर नहीं। हम्म, पहले हम लोग छोटे थे तो चर और आचर बोलते थे तो हम लोग वो जानते थे जो जानवर घास चरते हैं, वो वो वाला चर नहीं। आइए देखिए यहाँ पे सुनिए, चर को बोलते हैं वेरिएबल। इसको इंग्लिश में लिखें तो इक्वल, इंग्लिश तो कम आती मुझे, वेरिएबल, वेरिएबल।
मतलब समान चर। हाँ सब सिंगल है, मैं देख रहा हूँ, ठीक है, सब सिंगल है, डबल हो जाओ जल्दी से, हमारी दुआएं हैं। आइए समान चर कैसे, देखिए इसमें भी एक्स है, इसमें भी एक्स है, वाई है, मतलब एक्स वाई जेड है ना, इसमें भी एक्स वाई जेड है। तो पहली स्थिति में तो ये पास हो जा रहा है, लेकिन कह रहा है कि घातें भी समान होनी चाहिए, घातें भी समान होनी चाहिए। तो भैया इनकी घात तो दो है, इनकी एक है, जिसपे याद रखिए जिन पे कुछ नहीं होता उनकी घात एक होती है, जिस पे कुछ नहीं होता उसकी घात एक होती है। जो लोग ये भी नहीं जाते कि जानते हैं कि चर क्या है अचर क्या है, तो वो PVR Study का BASIC_MATH देखें, क्योंकि इसके पीछे जाएंगे तो और बहुत दिक्कत हो जाएगी, इसलिए इसको पढ़ा दिया हूँ। हम्म ठीक है, ये पढ़ा दिया हूँ बेसिक में, आप वहां से देखिए। आ, मजा आ रही ना थोड़ा बहुत, ठीक है, लेकिन क्लास को भी लाइक करते जाइए, हमें मत लाइक करिएगा अलग बात है, क्लास को लाइक जरूर करिए, मतलब वीडियो को। आइए, तो इसकी घात जो है बराबर नहीं, इसलिए ये सजातीय नहीं है, ये सजातीय नहीं। लेकिन एक चीज और देखिए, इधर बगल में इनके पड़ोस में आ जाइए, यक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर और सी वाला है, ये thirteen x square Y square, ये दोनों सजातीय हैं या नहीं बताइए, ये सजातीय हैं कि नहीं? मैं बता देता हूं, ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड, जिन्होंने बताया अच्छा है। आ, ये सजातीय हैं। कुछ लोग कहेंगे का है, आप तो बताए थे, उससे थोड़ा अलग लग रहा है। हाँ आइए, समान चर होना चाहिए, इसमें चर समान है, चर समान है, घातें भी समान है। चर समान का मतलब इसमें एक्स वाई है, इसमें भी एक्स वाई है। कुछ लोगों की नजर में थर्टीन खटक रहा होगा, हाँ थर्टीन खटक रहा होगा। इसको ऐसे जान लो कि आप कहीं शादी करने जा रहे हो तो लोग अक्सर देखते हैं लड़की लड़का सुंदर है, कामयाब है कि नहीं, उसकी मम्मी कितनी काली है, उसके पापा कितने खराब हैं, उससे नहीं मतलब होता है, है ना। खराब का मतलब देखने में, वैसे नहीं, समझ रहे हैं ना। तो वैसे इसमें क्या करना है भैया, इनको देखना ये मेन है, इनको देखना है यहाँ पे, ये थर्टीन को नहीं देखना है, समझ गए ना। इससे कोई मतलब नहीं है, इस पे नंबर जो दिया हो कुछ भी हो, कुछ भी दिया हो उससे मतलब नहीं होता है। आपको सिर्फ चर देखना है और उसकी घात देखना है, दो चीज इक्वल होनी चाहिए बस। तो वो दोनों है तो बात बनी। मजा आ रहा है ना, दिल टूटा है आज ना मेरा, इसलिए मजे से पढ़ा रहे हैं, समझ रहे हो ना। चलो आगे, तो ये हो गया, आप लोगों को समझ में आया ये क्या है, सजातीय पद है। अभी इसमें थोड़ा सा हम और आपको आगे बढ़ाते हैं। आइए इधर देखिए, देखते जाइएगा। अब इस क्लास के बाद ना आपका कोई डाउट नहीं होना चाहिए। मजा आ गई ना आप लोगों को? नहीं नहीं, मजे लेते रहिए, लेकिन जो मैंने पहले स्टार्टिंग में बताया था उसे याद रखिएगा। ये प्यार वार का जो लफड़ा है ना, ये बड़ा खतरनाक होता है। सौ में से नब्बे लोग बर्बाद हो जाते हैं, दस ही लोग बनते हैं। आइए देखिए इधर। हाँ, तो अब ये बताइए, तीन, मैं बार बार तीन का लिखता हूँ, एक्स वाई और इधर है नाइन एक्स स्क्वायर वाई और यहाँ है यक्स का स्क्वायर वाई, समझते जाना, और यहाँ है सिर्फ यक्स वाई। ये बताइए इसमें कितने सजातीय पद के जोड़े बनेंगे? हम्म, इसमें कितने सजातीय पद के जोड़े बनेंगे? क्या इसमें लाइक टर्म्स हैं? बोलिए। डेविड जी बिल्कुल कमेंट आपका आ रहा है, सुप्रिया जी बिल्कुल आपका भी कमेंट आ रहा है। आप लोग क्लास को लाइक नहीं कर रहे हैं, तकलीफ इस बात की और ज़्यादा हो रही है। हाँ, वो जो टूटा पहले से है उसकी बात तो अलग है। है इसमें सजातीय पद। अगर नॉर्मली देखें तो इसमें एक्स वाई है, इसमें भी एक्स वाई है, इसमें भी एक्स वाई, इसमें भी एक्स वाई, लेकिन ये सभी सजातीय पद नहीं है क्योंकि इन सब की घातें बराबर नहीं। इसमें यक्स की पावर वन है जिसपे कुछ नहीं होता, वन माना जाता है, वाई की भी वन है। इसमें यक्स की टू है, वाई की वन है, इसमें यक्स की टू है, वाई की वन है, इसमें यक्स और वाई दोनों की वन वन है। तो जिनकी जिनकी घात बराबर है इन लोगों का जुगाड़ सेटलमेंट हो गया। हम्म, तो ये सजातीय पद हो गए thirty two X Y and X and Y, ये क्या हो गए लाइक टर्म्स। ओके, लेकिन आप इनका रिलेशन इनसे नहीं बना सकते, ये सजातीय पद नहीं होंगे। आप ऐसे नहीं कह सकते हो कि ये दोनों सजातीय हैं, ये सजातीय नहीं है क्योंकि घातें समान होनी चाहिए, चर भी समान होना चाहिए। ऐसे समझ लो <clears throat> इनकी क्या <clears throat> दोनों का धर्म तो एक है लेकिन जाति अलग है। तो शादी ये ब्याह ये समाज तो स्वीकार नहीं करता ना, अलग अलग जाति में धर्म भले एक है। तो वैसे है ये, यहाँ धर्म का मतलब ये चर यानी एक्स वाई और जाति का मतलब घात। इसको इससे इसलिए जोड़ा जा रहा है जिससे आपको समझ में आ जाए, क्योंकि आप जिस समाज में जी रहे हैं वो बातें ज़्यादा समझ में आती हैं, है ना। तो ये क्या है, ये ऐसा सजातीय संभव नहीं है, ऐसा नहीं हो सकता है, लेकिन इसका रिलेशन इसके साथ हो सकता है क्योंकि ये घातें बराबर है, चर भी समान है। ठीक है, एक दूसरा भी बनेगा नाइन एक्स स्क्वायर वाई और एक्स का स्क्वायर वाई, ये भी क्या है, सजातीय पद है। उम्मीद है कि आप लोग सजातीय विजातीय समझ गए होंगे। तो आगे बढ़ते हैं। <clears throat> ठीक है, आगे चलें, आगे बढ़ें, ठीक है, मिटा दें इसको, ओके। हाँ तो <clears throat> देखिए बहुत से युवाओं के दर्द भी आज आ रहे थे, मैंने कमेंट्स में देखा था, जैसे पंडित जी हैं कह रहे हैं जीने का मन नहीं करता है। भाई जिंदगी ना आप ही को मिली है, किसी दूसरे के भरोसे नहीं मिली। और जो कुछ कपल्स आज जैसे वैलेंटाइन डे है, जिन लोगों का गड़बड़ हो जाता है, जो कुछ लाइफ से रूठ जाते हैं कि मतलब भाई अब तो मैं उसके प्यार में मर जाऊंगा, मर जाऊंगी मैं, मर जाऊंगा ही नहीं मर जाऊंगी भी, ये महामूर्खता है। क्योंकि जिसका देखो ऐसा समझ लो आप, जो आपका है वो कभी जाने वाला है नहीं, हाँ, और जो आपका था ही नहीं उसके लिए गम किस बात की। उसे ये कहना तो आसान है लेकिन इसको समझाना मुश्किल है, है ना। लेकिन ये रियलिटी है कि जो आपका है वो कहीं जाएगा नहीं, और जो आपका था ही नहीं उसके लिए गम किस बात का। <clears throat> समझ गए ना। आइए टॉपिक पे चलते हैं। थोड़ा थोड़ा दिल को संभाल के रखिएगा। हम्म, हाँ, ये सब पागलपन होता है, होता है, हर कोई जानता है, लेकिन करना हर कोई जान चाहता है, मतलब समझ रहे हो। <clears throat> ऐसी बहुत सारी चीजें हैं, बाद में बात होती रहेगी। तो सजातीय भी जाती है, आप लोग समझ गए ना। अच्छा एक बात बताइए, <clears throat> ए वाला जैसे मैंने लिखा एक्स स्क्वायर वाई जेड और नाइन एक्स वाई का स्क्वायर और तीन एक्स वाई जेड, एक मैंने और भी लिख दिया सत्ताईस एक्स स्क्वायर वाई का स्क्वायर जेड। ध्यान देना, सुनते भी जाना। सत्ताईस एक्स का स्क्वायर वाई का स्क्वायर जेड और एक्स का स्क्वायर वाई का स्क्वायर जेड और एक सौ पाँच एक्स का स्क्वायर वाई का स्क्वायर जेड। ये बताइए क्या ये <clears throat> सजातीय हैं कोई इसमें से? सजातीय हैं कोई? हाँ, ए या बी कौन सा है भाई? देखिए थोड़ा सा पढ़ाने भी दीजिए, नहीं तो ये प्यार मोहब्बत वाला आज क्लास वैलेंटाइन डे को समर्पित हो जाएगा। आज है चौदह फरवरी दो हज़ार बाईस। जो लोग क्लास को बाद में देख रहे हैं वो लोग जान लें, इसलिए इस क्लास में इतनी सारी चर्चाएं हो रही, नहीं तो बाद में गाली नहीं देंगे कि ये पढ़ा रहा है कि मोहब्बत सिखा रहा है। <clears throat> तो ये लोगों की तकलीफें हैं, इसलिए बीच बीच में शामिल कर लेता हूँ। आइए, तो ये क्या है भैया? सजातीय है। बी वाला क्या है? सजातीय है। और आपको बी लिखना है, बी भी नहीं लिखना है। रात बिरात हमेशा मत बोलिए। चलिए, स्नेहा सिंह, फिजा खान, शोभा, सरवन गोस्वामी, ठीक है, ये क्या सजातीय पद है? तो ये टॉपिक हम खत्म करते हैं सजातीय विजातीय फिलहाल, क्योंकि बहुत ज्यादा जलाने से कोई मतलब है नहीं। आप लोग समझ गए सभी ना? बताइए, सभी समझ गए? सभी समझ गए ना? हाँ, तो अब हम सजातीय विजातीय तो बता दिए, लेकिन इसके बिना थोड़ा पीछे बताए कुछ हल नहीं निकलने वाला है, बताना पड़ेगा। अगर आप लोग चाहते हैं कि इसके बारे में और चर्चा की जाए तो आप लोग सभी जल्दी से वाई लिख लिख के कमेंट करेंगे। अगर चाहते हैं कि इस टॉपिक को बदल दिया जाए, आगे बढ़े, तो आप यन लिख के कमेंट करें। चलिए जल्दी से। हाँ बिल्कुल सही कह रहे हो बच्चा आप, मोहब्बत और नौकरी दोनों एक जैसी होती है, लोग रोते रहते हैं लेकिन करते रहते हैं। लेकिन ये थोड़ा गड़बड़ लग रहा मुझे, इसके साथ एक कोई और चीज जोड़ा गया था, चलो जाने दो। हे भगवान, कहाँ से आ गया अभी। आ, आ, लोगों का दिल है कि मैं इस बारे में चर्चा करूं, कुछ लोगों का है, ठीक है कर लूंगा अभी, और आगे थोड़ा पीछे चलना पड़ेगा। आइए, ठीक है, जो लोग चाहते हैं इस पे और चर्चा की जाए बिल्कुल करेंगे, थोड़ा रुकिए, सुनिए जरा, सुनिए संभलिए। तो साथियों इसमें हम लोगों को चर और अचर ये भी समझना होगा, क्योंकि इस पे अभी टॉपिक चलेगा। और बीज गणितीय व्यंजक मैं इंग्लिश में भी बताऊंगा, इन्हें अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Algebraic expression. थोड़ा सब्र करिए, ए हट जा भाई। अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन, स्पेलिंग पता नहीं सही है कि नहीं, अब मैच करा लीजिएगा। इसे वेरिएबल बोलते हैं, इसे कांस्टेंट बोलते हैं। ओके साथियों, आपने पढ़ा होगा नंबर्स, जिसे अचर बोलते हैं। जैसे वन टू थ्री फोर, जितने भी नंबर्स हैं, जितनी भी गिनती आपने देखा होगा, सुना होगा, सीखा होगा, वो सभी क्या हैं? चर पद हैं, कांस्टेंट है। ठीक है, और चर का मतलब क्या है? हाँ एक चीज ये, इनकी संख्या अनिश्चित होती है, अनलिमिटेड होती है, इनकी कोई लिमिट नहीं होती है, क्योंकि अचर पद बहुत सारे हैं, मतलब इनकी कोई लिमिट नहीं है। जैसे हम बोले कि संख्याएं कितनी हैं, तो भाई संख्या की कोई लिमिट नहीं, लाख, दस लाख, करोड़, दस करोड़, अरब, खरब, पता नहीं कहाँ तक। लेकिन जो चर होते हैं, वेरिएबल्स, ये A B C D Z तक होते हैं, इनकी संख्या निश्चित होती है, ट्वेंटी सिक्स होती है।
आप सभी समझ गए ना? सीटेट का फाइनल ऑफिशियल आंसर की और रिजल्ट कब तक आएगा? भैया देखो अभी पढ़ाई वाली बात चलने दीजिए। ये समझ गए? वेरिएबल्स क्या है और कांस्टेंट क्या आप लोग समझ गए? इनकी इंग्लिश हिंदी इधर लिखा है। क्लियर? अगर आप लोगों को समझ में आया तो थोड़ा सा बताइए। शोभा जी बहुत बहुत धन्यवाद, दिल से धन्यवाद। हाँ तो ये बताओ भाई साहब कि जब से मैंने लिख दिया तीन, तो ये क्या है? ये अगर चर पद है तो आप लिखिए वी, वी फॉर वेरिएबल्स। अगर ये अचर है तो आप लिखिए सी, सी फॉर कांस्टेंट। बताइए क्या है? लगभग सबको आ गया, मुझे पता है आप छोटे बच्चे नहीं हैं, इसमें कुछ बच्चे वाले भी हैं, लेकिन फिर भी मेरा फर्ज है पूछना। अरे चाचा इतना आसान तुमको बी और सी लिखने को बोल रहा हूं तो तुम चर और अचार लिख रहे हो। हम्म ठीक है, इसका सी जवाब है कांस्टेंट यानी अचर हिंदी में। ठीक है, जितनी भी संख्याएं हैं, चाहे 19 हो गया, 128 हो गया या 312 हो गया, कोई भी नंबर है वो क्या है? वेरिएबल्स है, अचर पद है। जितने भी A B C D X Y Z P Q R S मिलेंगे वो सभी वेरिएबल है। रुक रुक के बोलना पड़ता है क्योंकि कुछ लोग के दर्द होने लगता है, लगातार बोलता हूँ बड़ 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 बड़। अचार खटाई नहीं बोलो, नहीं गड़बड़ हो जाएगा। तो ये समझ गए। अब अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन क्या होते हैं भैया? ये आपस में मिल जाते हैं ना तो अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन बना देते हैं, समझ रहे हो ना? दो लोग आपस में ये मिलते हैं तो क्या होता है, एक नया प्रोडक्ट बनता है। कैसे, आइए बताते हैं। आइए बताते हैं कि ये दोनों मिलके तीसरा कैसे बनाते हैं। मतलब हम दो थे, दो से तीन हो गए। आप समझ रहे हो ना? जैसे लोग का शादी ब्याह होता है ना तो पहले दो रहते हैं, फिर तीन हो जाते हैं, फिर चार हो जाते हैं, बस इससे ज्यादा नहीं होना। आओ इधर आओ। जैसे एक चर पद ले लिया, मान लेते हैं एक्स, ठीक है, और एक अचर पद ले लिया फोर। क्लियर? इतना ठीक है? तो इन दोनों को आपस में मिला दीजिए, मतलब मल्टीपल कर दीजिए एक प्रकार से, या फिर हाँ ऐसे भी कर सकते हैं। तो ये बना फोर एक्स, इनको जोड़ दीजिए तो ये बना four plus x four x, इनको घटा दीजिए तो ये बना four minus x four x. समझ रहे हो ना? यानी जब दो चर और अचर, मतलब कोई भी चर अचर आपस में मिले तो क्या हुआ, एक नया पद का जन्म हुआ ना। इसको लिखिए थोड़ा सा, इधर मैं इसको सेटलमेंट कर देता हूँ, एक मिनट, यहाँ ये गड़बड़ कर रहा है। लिखिए जल्दी करिए।
हो गया, ठीक है। तो साथियों इसमें अभी आपको पढ़ना है एक पदीय व्यंजक, द्विपदीय व्यंजक, तीन पदीय व्यंजक, चार पदीय व्यंजक, ये भी पढ़ना है। तो ये क्या हो गए, ये आपके बीजगणितीय व्यंजक हो गए। क्या हो गए, बीजगणितीय व्यंजक हो गए, अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन हो गए। यानी जब, हाँ, कुछ लोग सोच रहे होंगे कि का जब चार अचर मिलेंगे तभी बीजगणितीय व्यंजक होंगे, नहीं, इसमें दो चर मिलकर के भी व्यंजक बना सकते हैं, दो चर मिलकर के भी व्यंजक बना सकते हैं। आपको पता है ना, अब मैं ज्यादा नहीं बोलूंगा नहीं तो बहुत ओवर हो रहा है। जैसे यक्स का यक्स में गुणा हुआ तब भी यक्स का स्क्वायर हो गया, अगर यक्स का यक्स में जोड़ा जाएगा तब भी दो यक्स आएगा। अब ये कैसे आ रहा है, इसके लिए आपको BASIC MATH आना चाहिए, इसके लिए आपको BASIC MATHS आनी चाहिए, ठीक है। बेसिक PVRstudy एप्लीकेशन में उपलब्ध है। तो मिटाएं। हाँ, अब हम बात करते हैं, उसके पहले आप ये बताइए, फोर प्लस एक्स एक पदीय व्यंजक है कि द्विपदीय, बताइए। एक पदीय व्यंजक है कि द्विपदीय व्यंजक है भाई, किस प्रकार का व्यंजक है ये, जरा सोचिए और बताइए। बात करते हैं, थोड़ा सा रुकना, आ, इसे मैं हिंदी में ही बताऊंगा, इंग्लिश इसकी मुझे आ नहीं रही है। देखिए अभी तक हमने क्या पढ़ा, चर अचर पढ़ लिया, सजातीय विजातीय पद पढ़ लिया, बीजगणितीय व्यंजक पढ़ लिया। अब क्या पढ़ना है, आ, क्या था भाई टॉपिक, क्या था, हाँ, एक पदीय व्यंजक, एक पदीय व्यंजक, हम्म, और द्विपदी व्यंजक और त्रिपदी व्यंजक, ठीक है। एक पदी व्यंजक, इसको एक मिला के लिखेंगे। ये क्लास सप्ताह में तीन दिन होती है, सोमवार, मंगलवार और बुधवार को होती है। पिछले वीक नहीं चली थी, कुछ व्यस्तता थी घर में इस वजह से, नहीं तो सप्ताह में तीन दिन, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे लाइव होती है। अगले तीन दिन रिवीजन होता है, ठीक है साथियों। वो अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन जिसमें सिर्फ एक ही पद हो, एक ही और दो पद आप कैसे अलग अलग करोगे, देखिए सुनिए। आ, जैसे मैंने नंबर ले लिया, वो सॉरी दो पद ले लिए, आ, मान लेते हैं दो ले लिया और पी ले लिया, चलो तो ये दोनों अलग अलग है ना, एक चर है एक अचर है।
है ना। तो ये अगर इनके बीच में प्लस या माइनस का चिन्ह लगा है, याद रखना, अगर प्लस या माइनस का चिन्ह लगा है तब ये द्विपदीय व्यंजक बन जाएंगे। अभी ये एक पदीय है, क्या है ये? एक पदीय व्यंजक है ना, ये ये एक पदीय व्यंजक है, लेकिन अगर इसमें बीच में प्लस या माइनस लगा होगा, ये जैसे, ये क्या हो गया? द्विपदीय व्यंजक हो गया। अगर माइनस लगा तब भी क्या है? द्विपदीय व्यंजक है। लेकिन ये कहीं कहीं गलत होता है। कैसे? ये तभी सही होता है जब ये दोनों पद आपस में क्या हो, अलग अलग कैटेगरी के हो, यानी एक चर हो तो एक अचर हो, समझ रहे हो ना। अगर ये सेम हो जाएंगे तब फिर ऐसी स्थिति में गलत हो जाएगा। जैसे देखिए ये टू, ये क्या था? कांस्टेंट था, ये वेरिएबल था। अगर एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे देखो, मान लेते हैं कि ये भी पी है और ये भी पी है, तो भैया हो चाचा हो, अगर पी में पी जोड़ेंगे तो ये टू पी बन जाएगा, ये एक ही पद है, ये टू पी एक ही पद माना जाएगा, ये पी इंटू पी, याद रखिएगा। अगर ये दोनों का आपस में गुणा भी करेंगे तब भी पी का स्क्वायर आएगा, ये भी एक ही पद है। इसमें थोड़ा समझने वाली चीज है, ठीक है। आंचल कुशवाहा समझ में आ रहा है? आया समझ में कुछ? ठीक है, तो इतना सबको समझ में आया। यानी जो दो पद दिए गए इसमें थोड़ा दिमाग लगेगा, थोड़ा दिल और दिमाग दोनों लगेगा, मैंने इसलिए पहले बता दिया। थोड़ा अगर दिल और दिमाग बचा के रखें तो इसमें लगाइए। जैसे दो है ना ये दो पद, हाँ आगे देखिए, जैसे मान लेते हैं एक्स और वाई है, तो ये क्या एक पदीय है, लेकिन अगर एक्स प्लस वाई हो गया तो ये द्विपदीय है, एक्स माइनस वाई है तब भी द्विपदीय है। कहने का मतलब ये है कि अगर बीच में प्लस या माइनस का चिन्ह लगा है तो वो दो पदीय है, लेकिन इसमें कंडीशन ये है कि वो दोनों पद अलग अलग कैटेगरी के होने चाहिए, सजातीय नहीं होना चाहिए एक प्रकार से, जी कि वो आपस में जुड़ घट ना सके, क्योंकि सजातीय पद ही आपस में जुड़ जाते हैं या घट जाते हैं, और जब वो जुड़ घट जाते हैं तो वो एक बन जाते हैं, समझ रहे हो ना, यानी दो मिलके एक हो जाते हैं, समझ रहे हो ना। हम्म, काका लोग भी हैं क्लास में, चलिए अच्छी बात है। आ, तो ये हो गया, आप लोग समझ गए, ठीक है। सजातीय पद आप लोग समझ गए, विजातीय पद भी समझ गए कि नहीं? तो हाँ, हम लोग पढ़ रहे थे अभी एक पदीय और द्विपदीय व्यंजक, एक पदीय और द्विपदीय व्यंजक। देखिए अगर बीच में कोई ऐसा साइन लगा है, कोई ऐसा चिन्ह लगा है जिनको आगे हल नहीं किया जा सकता है, तो ऐसी स्थिति में वो मतलब एक से अधिक पद कहलाएगा। जैसे देखिए आप लोग बताइए, जैसे तीन एक्स का स्क्वायर है प्लस एक्स है और प्लस एक्स का स्क्वायर है, ये कितना पद का व्यंजक है बताइए? एक पद का है तो वन लिख दीजिए, दो पदीय है तो दो, तीन पदीय है तो तीन, चार पदीय है तो चार। कितना पदीय है भैया बताओ? सुप्रिया, ठीक है सुप्रिया, बहुत अच्छे, very good. Anupam Maurya, very good. Pandey ji आपको पढ़ना नहीं है, आपसे निवेदन है कि आप कुछ और करिए, क्योंकि मैं देख रहा हूँ आप आंसर कभी नहीं देते हो, सिर्फ दूसरी बातें कर रहे हो जो क्लास से संबंधित नहीं है। अभी तक तुम्हें अपने फ्यूचर पे डर लग रहा था, तुम दूसरे बारे में इंक्वायरी कर रहे हो। कहाँ से आए हो भाई? सिंगर निरंजन, ठीक है। जो लोग कह रहे हैं कि ये तीन पदीय व्यंजक है वो गलत है, ये द्विपदीय व्यंजक है। देखो अक्सर लोग तीन पदीय बता रहे हैं, कुछ लोग एक पदीय बता रहे हैं, इसमें कुछ छह खिलाड़ी हैं जो सही बता रहे हैं। ये द्विपदीय है चाचा, ना तो एक पदीय है ना द्विपदीय, ओ सॉरी, ना तो एक पदीय है ना तीन पदीय है, ये द्विपदीय व्यंजक है। कैसे? ये दोनों आपस में क्या है? सजातीय हैं। मैंने कहा था कि दो मिलके एक बन जाएंगे अगर सजातीय है, हाँ? दो मिलके तीन नहीं बनेंगे, वो नहीं है जो तुम सोच रहे हो। तो ये दोनों जुड़ जाएंगे आपस में, तो इनमें जोड़ने वाला नियम तो अभी मैं बताया नहीं, अभी बता दूंगा। फिलहाल इनमें जो इनके गुणांक होते हैं, इस पे होता वन, अभी चर्चा करूंगा, पूरा क्लास देखना तो डिटेल में। ये जुड़ जाएंगे तो ये फोर एक्स का स्क्वायर और प्लस एक्स हो जाएगा, ये फाइनल होगा। समझ में आया ना? ये इसका फाइनल होगा। अब इसमें हम देखेंगे कितने पद हैं, दो पद हैं। इधर देखिए, ये भी एक पदीय में भी बदल सकता है। कैसे? अगर इस पे भी एक्स का स्क्वायर होता तो ये एक पदीय बन जाता। कैसे बन जाता? क्योंकि इसका गुणांक वन है, इसका भी वन है, इसका थ्री है, तो ये हो जाता फाइनल में फाइव एक्स का स्क्वायर। अच्छा एक बात बताइए, बात बताओ तुम इधर आओ, ये जो आया कितने लोग को समझ में आया? बोलिए यस, जिनको नहीं समझ में आया नो, जिनको आया वाई, जिनको नहीं आया यन लिख के कमेंट करें, मैं देखता हूँ कितना दिल और दिमाग आप बचाए हो आज वैलेंटाइन डे से इधर के लिए कितना बचा के रखे हो। कुछ लोगों का तो खत्म हो गया उसी में, मेरा भी कुछ कुछ खत्म हुआ, कुछ बचा के लिए हूँ आपके लिए।
जिनको समझ में आया वाई, जिनको नहीं आया यन। आ, इसमें प्रीति को आया, अनुपम को भी आ गया, बिमलेश को नहीं आया, स्नेहा, रेखा, लगभग लोग को आ गया है। कुछ ऐसे खिलाड़ी हैं जिनको नहीं आया। अच्छा ठीक है, तो जिनको नहीं आया है ना वो PVR study application download करें प्ले स्टोर से, पहले BASIC_MATH पढ़ें, जीरो लेवल, तब आएगा। चलिए इसमें एक कंडीशन और भी हो सकती है, ये तीन पदीय व्यंजक भी हो सकता है। देखिए कई कंडीशन होती है, अलग अलग स्थितियां मैं समझा रहा हूं, अगर आप एक के में समझ जाओगे ना तो कभी नहीं भूलने वाला। हाँ उसके पहले एक चीज और बता दें, सुन लीजिए, मैंने एक और बात बताना था, चर्चा नहीं किया। गुणांक, जिसे इंग्लिश में कोफिशिएंट बोलते हैं। कोफिशिएंट क्या होता है? अरे वही जो बगल में लटका रहता है छुटका सा। यहाँ देखिए, जैसे 9 और जेड का स्क्वायर लिखा, तो इसमें जो जेड के साथ में लगा हुआ दूसरा पद है वही क्या है, गुणांक है। अगर हम बोलें कि जेड स्क्वायर का गुणांक क्या है तो 9 है। ठीक है, गुणांक समझ लीजिए क्या है, अभी वहां काम लग रहा है। जैसे मैंने यहाँ पर लिखा 121 यक्स का पावर 5, तो ये बताइए कि यहाँ पर यक्स का पावर 5 का कोफिशिएंट क्या है, बोलिए गुणांक क्या है एक्स का पावर 5 का, तो ये 12 है। मैंने 121 बोला था, लिखा 12 था, तो ये 12 है। ठीक है, अगर मैं घातांक की बात करूं तो घात कितनी है, तो घात कितना भैया 5 है, कितना बाबू 5 है। समझ गए ना सभी? हम्म, समझ गए ना रज्जा? चलो आगे बढ़े। ठीक है, इतना क्लियर, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं। ठीक है, लिख लीजिए इतना, पहले नोट करिए, नोट करिए, जल्दी करिए, लिख लिए? चलो ठीक है। तो हाँ, अब हम बात गुणांक वाली पूरा कर दिए। अब सुनिए, आप कोफिशिएंट जान गए ना, जान गए ना, गुणांक घातांक जान गए। तो इसमें ये तीन पदीय भी हो सकता है। कब? अगर इसकी घात अलग अलग हो जाए, जैसे इसका 1 हो गया, इसका 3 हो गया, इसका 2 हो गया। अब ये कितने पदीय व्यंजक हो गया?
अब ये तीन पदीय व्यंजक हो गया क्योंकि ये अब आपस में जुड़ के एक नहीं बन पाएंगे, नहीं, इनकी औकात अलग अलग हो गई है, इनकी घात अलग अलग हो गई। अब ये जुड़ करके पांच यक्स का घात तीन या दो या एक नहीं बना पाएंगे, समझ गए ना। एक पदीय, द्विपदीय, तीन पदीय और बहुपदीय, जो तीन से ज्यादा होता है, दो या उससे अधिक पद हो तो सामान्यतः वो बहुपद कहलाता है, समझ रहे हैं ना। दो या उससे अधिक पद अगर होते हैं तो क्या कहलाता है, बहुपद कहलाता है। वैसे इसमें तीन पद होता है, त्रिपदीय भी बोल दिया जाता है, ठीक है, समझ गए ना। हाँ, तो ये बहुपद भी कहे जा सकते हैं, ऐसा नहीं है। बहुपद को इंग्लिश में पॉलिनोमियल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पॉलिनोमियल बोलते हैं। सबको क्लियर हो रहा है ना? आगे बढ़ा जाए कहानी लेकर के, ठीक है। तो आप लोग ये सारी चीजें समझ गए। अब ये बताओ भैया, राजा बाबू इधर आओ, बताओ, चलो देखो आ, ये बताइए कि तीन धन यक्स का घात पांच, एमे चर्चा एक थी और लटका है छोटके, ये कितना पदीय व्यंजक है? आरती मौर्य, सिंगर निरंजन यादव और धर्मवीर कुमार, बताइए ये कितने पदीय व्यंजक है, जरा सोचिए और बताइए। सबसे पहला जवाब आया सुप्रिया का, रेखा, आरती, अफनेहा, राधा और अनुपम, प्रीति, फिजा, देवेंद्र और धर्मवीर। ए भाई थोड़ा पहले बताया करो ना। हम्म, इसका सही जवाब है द्विपदीय व्यंजक। कितना है? द्विपदीय व्यंजक। दर्द दिलों के कम हो जाते, मैं और तुम अगर हम हो जाते। मतलब समझ रहे हो, मैं और तुम मिलकर के हम मतलब एक। तो ये क्या है, ये दोनों मिलके एक हो जाते हैं। कैसे? ये दोनों एक ही कैटेगरी के हैं, दोनों अचर अचर पद हैं, जुड़ जाते हैं आपस में, तो ये पांच हो जाता है। तो फाइव प्लस ये यक्स का पावर फाइव, तो ये दो ये पद तो बच रहा है। ये कितना पद हो गया, दो ही पद तो बच रहा है। देखिए जो जुड़ता घटता है उसको जोड़ घटा लेते हैं, तब देखते हैं कितना पद ये है, पहले नहीं। समझ रहे हो ना? जैसे आप थैली में पैसा रखे हो कुछ चिल्लर इतना सारा, अब सीना फुलाए घूम रहे हो, मैं बड़ा धनवान हूँ। हाँ, तुम पहले गिनो तो कितना रुपया है वो, हो सकता है वो दस ही रुपया हो एक एक का। तो तो वैसे क्या है यहाँ पे, अगर ये उलझा हुआ है विस्तरित, तो आप इसे अनुमान नहीं लगा सकते हो कितना पदीय है। उसे जोड़िए घटाइए गुणा भाग करिए, हम्म फाइनल अगर आ जाए कि हाँ अब इसके आगे कुछ करना संभव नहीं है।
तब आप कह सकते हैं कि हाँ ये सजातीय, ओ सॉरी, एक पदीय व्यंजक है या द्विपदीय है या तीन पदीय है। जैसे अगर ये फाइव प्लस यक्स का पावर फाइव आ गया, अब इसमें कुछ भी नहीं किया जा सकता, ना इसे जोड़ा जा सकता है, ना घटाया जा सकता है, ना गुणा भाग किया जा सकता है, समझ रहे हैं ना। लेकिन ऐसी कंडीशन में आप नहीं डिसाइड कर सकते हो कि एक पदीय है, द्विपदीय है या तीन पदीय है। जो भी क्लास को दिल से देखा होगा पूरा, एक एक पॉइंट ना उसके दिमाग में घुस गया होगा, सुबह चाहे हथौड़ी लेके ठोकोगे बाहर नहीं निकलने वाला। लेकिन जो नहीं देखा होगा ना उसके बारे में कुछ नहीं कहेंगे। देखिए पढ़ा कई तरह से जाता है, कुछ लोग डर और शर्म लाज के मारे पढ़ते हैं, नहीं पढ़ेंगे तो मम्मी डांटेंगी, पापा डांटेंगे, हाँ फेल हो जाएंगे तो फलनवा कहेगा अरे यार फलनिया लड़की अब फेल हुई, हाँ। कुछ लोग के अंदर में एक जुनून होता है, एक जोश होता है, एक उत्साह होती है कुछ करने के लिए, कुछ कर दिखाने के लिए। किसके लिए, किसको दिखाएंगे? अपने आप को, अपनी अंतरात्मा को, अपने माँ बाप को। कुछ लोग अपनी गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के लिए पढ़ते हैं कि भाई जुगाड़ बन जाएगा, अगर आगे कुछ हो जाएगा, कामयाब हो जाएंगे। ठीक है, इन दोनों का ठीक है, लेकिन जो लोग लाज और शर्म के मारा पढ़ते हैं वो सही नहीं है। तो आपको क्या करना चाहिए? बिल्कुल दिल लगा के पढ़ना चाहिए कि हाँ, शिक्षा का उद्देश्य सिर्फ नौकरी पाना नहीं होता है। नहीं तो जो लोग आईएएस की परीक्षा देते हैं ना, डीएमएसपी बनते हैं ना, वो उसका कहीं यूज नहीं करते हैं। आप इंटरमीडिएट में इतने बड़े बड़े सवाल पढ़ते हैं, कैलकुलेशन वगैरह, उसका लाइफ में कहीं प्रयोग नहीं होता दोबारा। कक्षा पाँच के बच्चों को पढ़ाने के लिए प्राइमरी में लोग ढेर सारी डिग्रियां लेके जाते हैं, लेकिन कक्षा पाँच के बच्चे को वही छोटा छोटा जोड़ घटाना गुणा भाग सवाल पढ़ाना है, वो जो बड़ी बड़ी डिग्री लिया उसका कहीं प्रयोग नहीं होना है। लेकिन इससे आपका दिमाग जो है ना वो मथा जाता है पढ़ते टाइम में कि हाँ खुल जाती बुद्धि कि हाँ कैसे कैसे किस सिचुएशन में निपटा जाता है, बस इसीलिए पढ़ते हैं। आजकल लोग तो सिर्फ नौकरी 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 नहीं तो छोकरी नहीं, छोकरी नहीं तो जिंदगी ही नहीं। अरे भाई छोकरा भी उसी में है, समझ रहे हो? तो सिर्फ नौकरी ही नहीं उद्देश्य होता है, मैथ पढ़ना है या कुछ भी विषय पढ़ना है, पढ़ने का मतलब कुछ और भी होना चाहिए। आइए इधर क्या बता रहे थे हम, भूल ही गए। एक पदीय, द्विपदीय और तीन पदीय व्यंजक ना। तो ये बताइए माइनस नाइन वाई का पावर थ्री और प्लस ये वाई का पावर थ्री और प्लस वन, ये कितना पदीय व्यंजक है? जवाब दीजिए, ये कितना पदीय व्यंजक है? एक पदीय है, द्विपदीय है या तीन पदीय है?
जल्दी करिए, फटाफट बताइए। बस ये लास्ट है, आज के बाद अब मैं इसमें नहीं पढ़ाऊंगा। हाँ अगली क्लास में होगा क्योंकि बहुत लेट हो रहा है। सबसे पहला जवाब दिया है जो, उनका नाम है इसमें सुप्रिया, और क्यूट वाली फिजा खान का भी आया है, इन्होंने भी बताया है। अंजलि वर्मा, इनका भी आया है। और तीन ही लोग का बोलेंगे क्योंकि ये लोग नंबर एक पे हैं, बाकी सब लोग फिसड्डी हैं। साथियों ये टॉपिक तो हम बंद करेंगे, इस टॉपिक पे अभी अगली क्लास में फिर चर्चा करेंगे क्योंकि इसमें अभी गागर में सागर है और पढ़ाना पड़ेगा। छोटे छोटे जो हमने सवाल बताए हैं आप उनका जवाब दीजिए। ये बताइए, एक छोटका सा सवाल है कि अगर मैंने पूछा कि one two three four five, ए रुक जा चल भाई एक मिनट, इनका एलसीएम क्या होगा? इसमें रच्ची भी दिमाग नहीं लगाना है, सिर्फ एक जुगाड़ लगाना है जो मैं बताया हूं। बताइए। रेखा आपने पहले बोला है, चलिए ठीक है, जो भी पहले बोला है अच्छी बात है। जिसका कमेंट हमें पहले दिखता है उसका नाम हम यहाँ बोलते हैं। अनुपम ने सबसे पहले बताया है और फिजा खान तो अभी दांता निकाल रही है, मंजन भी नहीं करी आज लग रहा है। हम देख नहीं रहे सर, माना नहीं, कमेंट में देख रहे। मनीष दूसरे नंबर पर हैं और दीपेंद्र ठीक है। इसमें ये चीज देखना था कि ये सभी क्या है। आप कहोगे टॉपिक पे काहे आ गए, रिवीजन है ये, वो टॉपिक मैं आज के लिए बंद कर दिया, ये रिवीजन है। इसमें सभी संख्याएं आपस में अभाज्य हैं। क्या है? अभाज्य हैं आपस में। तो अगर सारी संख्याएं अभाज्य हैं तो उनका एलसीएम हमेशा उनका गुणनफल होता है, याद रखना। अगर जितनी संख्याओं का एलसीएम निकालना है वो सारी अभाज्य संख्याएं हैं तो उनका एलसीएम सदैव उनका गुणनफल होता है, ठीक है, इस बात को याद रखना। जैसे मैंने दो नंबर और भी दे दिए, मान लो सात और तेरह, अगर मैं इनका एलसीएम बोलूं तो इनका एलसीएम इन दोनों का मल्टीपल करने पर आएगा तेरह सत्ते इक्यानवे। समझ में आया ना? हाँ आया समझ में? सरिता देवी आ रहा समझ में? सूरज, आप सभी साथी क्लास को लाइक भी करिए भाई, ऐसे मजा नहीं आ रही, बिल्कुल नहीं मजा आ रही। आगे बढ़े तो चलिए अब आज हम लोग यहीं से शुरू करेंगे। कहाँ से? ध्यान दीजिएगा इधर साइड में। अबे यार भाई इसको फिर काहे दिखा दिया, अच्छा ठीक है, यहीं से शुरू करेंगे। जैसे यक्स प्लस थ्री यक्स, इसको जोड़ के क्या आएगा बताइए, जल्दी बताइए।
क्या आएगा? मैं बताता हूँ, इधर समझिए। जैसे अगर मैं बोलूं कि वन में थ्री जोड़ेंगे तो क्या आएगा? भैया देखो इनकी अलग दुनिया है अपनी। हम्म, वन में थ्री ऐड करेंगे तो फोर आएगा, फाइव में सेवन ऐड करेंगे तो ट्वेल्व आएगा, आएगा ना। कुछ उसी तरह से इनको भी जोड़ा जाता है। ये एक अलग कैटेगरी है। कैसे जुड़ता है जरा ध्यान दीजिएगा। पिछली क्लास में मैंने आपको गुणांक पढ़ाया था ना, गुणांक पढ़ाया था, कोफिशिएंट। तो ये बताओ भाई सभी कि अगर मैं बोलूं जेड, तो जेड का गुणांक क्या है? जेड का गुणांक क्या है अगर इस पे स्क्वायर भी लगा है? बताइए, जल्दी करिए, क्या है इसका गुणांक? आइए मैं थोड़ा सा चर्चा करता हूं फिर आगे बढ़ता हूं। जैसे हम कोई भी नॉर्मल सा संख्या जोड़ देते हैं तो आप लोगों को उसको अच्छे से पता है। पूजा मिश्रा जी बिल्कुल आपका कमेंट आ रहा है, ठीक है, बहुत अच्छे। इसका सबसे पहला और सही जवाब किसी ने दिया है तो उनका नाम है पूजा। दूसरे नंबर पर है आकांक्षा, इनका गलत है। और रोशनी का सही है, अनुपम मौर्य का सही है और संजना कुमारी का भी सही है, फिजा खान, अरुण, अन्नू, ठीक है। इसका गुणांक क्या है? वन है। तो जब भैया हम लोग जोड़ते हैं ना तो गुणांक ही जोड़ते हैं, घात से कोई मतलब नहीं होता, सिर्फ गुणांक जुड़ता है। तो इसमें यक्स का गुणांक है वन है, अगर कुछ नहीं होता तो वन माना जाता है। तो इसका गुणांक वन, इसका क्या है थ्री है, तो थ्री वन एड होता है तो क्या होता है फोर, फोर होता है ना। तो वैसे ये क्या होगा, दोनों जुड़ के चार हो जाएगा और जो भी साथ में वेरिएबल्स होता है उसको वैसे ही लिख देते हैं, समझ रहे हैं ना। चर क्या होता है, वेरिएबल्स क्या होता है जानते हैं? अरे भाई ये थोड़ा बेवफा टाइप का होता है, इसका मान कभी भी स्थिर नहीं होता है, इसका मान बदल जाता है वक्त के अनुसार, अपनी फायदा नुकसान देखकर, समझ रहे हो। अभी डिटेल में बताएंगे तो आप समझ जाओगे। अगर कोई भी आप इक्वेशन देखो, समीकरण देखो, उसमें जो यक्स और वाई के मान होते हैं वो सब बदलते नहीं है, अलग अलग आते हैं। अगर आप इधर देख लो छोटा सा, मान लो कि यक्स का स्क्वायर प्लस तीन यक्स और मान लो यहाँ पे मैंने वाई लिख दिया, प्लस पाँच बराबर जीरो। इसमें यक्स का मान कुछ रखोगे तो वाई का कुछ और आएगा, वाई का कुछ और रखोगे एक्स का कुछ और आएगा, इसका कुछ और आएगा, उसका कुछ और आएगा, मतलब कुछ भी निश्चित नहीं होता, समझ रहे हो ना आप। तो ये क्या है, वेरिएबल्स हैं। इनके बारे में मैं पिछली क्लास में चर्चा कर चुका हूं, लेकिन यहाँ पे भी जरूरी है क्योंकि जो नए नए जुड़े हैं उनको आ नहीं रहा होगा, नहीं आ रहा होगा तो दिक्कत की बात है ही।
तो ये सबको समझ में आया फोर एक्स कैसे हो गया? अच्छा एक बात बताइए, ध्यान दीजिएगा, अगर मैंने इस पे स्क्वायर लगा दिया और यहाँ पर तीन घात लगा दिया तो कितने लोग कह रहे हैं कि इसका आंसर यही आएगा? बताइए। अगर मैंने इस पे स्क्वायर लगा दिया, इस पे तीन घात लगा दिया, तो क्या इसका आंसर यही आएगा या नहीं? अगर आपका जवाब है हाँ यही आएगा, तो आप बोलिए वाई, वाई मतलब यस। अगर आपका जवाब है नहीं ये नहीं आएगा, तो आप लिखिए एन। मैं पूरी कहानी पे चलता हूँ, ध्यान दीजिए। पहली बात तो ये आपस में जुड़ेगा नहीं, पहली बात तो ये आपस में जुड़ेगा नहीं। जैसे मैंने आपको व्यवहारिक एग्जाम्पल बताया था ना शुरू शुरू में कि जिनकी घातें बराबर होंगी, चर बराबर होंगे, एक समान होंगे, वही आपस में जुड़ते हैं। इसका एक एग्जाम्पल ले लीजिए, जिन दो लोगों की बात, व्यवहार, पसंद नापसंद, सोच विचार और भी बहुत चीज़ें मिलती हैं, उन लोगों में दोस्ती हो जाती, प्यार हो जाता है, है ना। लेकिन आजकल की तो बात अलग है, लोग कुछ और देख के कर लेते हैं। हाँ चलिए वो बात अलग करिए, इसमें आइए। इसमें देखो यक्स क्या है, दोनों में बराबर वेरिएबल्स है, वेरिएबल सेम है, हाँ, लेकिन घातें अलग अलग हैं, तो ये जुड़ेंगे नहीं आपस में, ये कभी भी जुड़ नहीं सकते आपस में, समझ रहे हो ना आप। लेकिन अगर ये घातें बराबर हो गई तो अब ये जुड़ जाएंगे। इसका आंसर भी यही आएगा, इसका आंसर भी यही आएगा, लेकिन इसमें स्क्वायर था इसलिए इसमें स्क्वायर लग जाएगा। नहीं समझ में आया अभी कुछ और देखिए आएगा, थोड़ा देर और देखिए सब आएगा। जैसे अगर मैंने लिखा नाइन यक्स का पावर फाइव और प्लस ये टू यक्स का पावर फाइव, तो ये कितना आएगा बताइए। एक और बताइए, जैसे मैंने लिखा इसमें पाँच यक्स का पावर तीन, यक्स का पावर तीन और नौ यक्स का पावर तीन और सात यक्स का पावर दो लिख दोगे तब, हाँ चलो ठीक है, नहीं दो मत लिखो गड़बड़ हो जाएगा थोड़ा सा, दो लिख दोगे तभी ये थोड़ा जल्दी हो जाएगा। हम्म। इसका आंसर कोई बताएगा? वह भाई दो का है लिख दिया, एक मिनट, ये कोई वो क्या क्या कमाल कमाल के लोग हैं। ए भैया साहब इधर आओ पहले, ये कौन बताया इसकी घात पाँच? आकांक्षा, अच्छा मतलब घात भी जोड़ ले रहे हैं। सुप्रिया त्रिपाठी, राहुल, देखिए आप लोग ईमानदारी से पढ़ेंगे ना सब आएगा, पक्का आएगा, बहुत अच्छे से आएगा, बस देखते जाइए। आइए मैं बताता हूँ।
साथियों जोड़ेगा तभी, जुड़ेगा तभी जब उसके पहले नंबर तो चर बराबर हो, सेम हो। चर का मतलब अगर इसमें यक्स है तो इसमें भी यक्स होना चाहिए, इसमें वाई है तो इसमें भी वाई होना चाहिए, तभी जुड़ेगा, नहीं तो नहीं जुड़ेगा। जितने यक्स वाई इसमें हो उतने इसमें भी होने चाहिए। दूसरी बात, सभी वेरिएबल्स की घातें बराबर होनी चाहिए, तभी जुड़ेगा, एक नया पद बनेगा, नहीं तो नहीं जुड़ेगा, याद रखना बस। इसमें यक्स है, इसमें भी यक्स है, ठीक है, इसकी घात पाँच है, इसकी घात भी पाँच है, ये भी ठीक है। ऐसी स्थिति में इनके गुणांक जुड़ जाते हैं, नौ में दो जुड़ जाएगा ग्यारह, और यक्स का घात जो भी रहेगा वो वैसे आंसर हो जाता है, उसमें कोई बदलाव नहीं करते हैं। समझ में आया ना? इसमें देखिए, इसमें सभी की घात सेम है कि नहीं? सभी की घात सेम है या नहीं बोलो जल्दी से भाई। है तीन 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 सब में है ना। अगर ये ऐसा है तो इनके जितने भी गुणांक हैं आपस में जुड़ जाएंगे। इसका गुणांक पाँच है, इसका गुणांक कुछ नहीं है तो वन है भाई, जिसके कोई नहीं है उसके माई बाप हैं, हाँ? इनके देखो नाइन है, इनके सेवन है, जोड़ लीजिए पाँच एक छः और नौ कितना हो जाएगा पंद्रह, पंद्रह सात, पंद्रह पाँच बीस दो बाईस, कितना हो गया ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू यक्स का पावर थ्री। सबसे पहला इसमें जो सही जवाब दिया था दिव्या तिवारी, संजना, ठीक है, चलिए ये भी सही है। अच्छा एक बात बताओ भाई, इधर आओ सब लोग, देखो ध्यान से। अगर मैं इसकी घात दो कर देता हूं तो क्या तब भी ये सभी जोड़े जा सकते हैं? सबको आपस में जोड़ा जा सकता है? बताइए, बोलिए यस या नो। अगर मैंने इसमें से एक की घात बदल दिया तो क्या तब भी ये आपस में जुड़ सकते हैं? ये नहीं जुड़ सकते, ये नहीं जुड़ सकते। जैसे अगर आप दस गधों के बीच में एक घोड़ा छोड़ दो तो क्या गधों के बीच में घोड़ा छुप जाएगा? नहीं छुपेगा। अगर घोड़े का बच्चा भी होगा तब भी वो अलग दिखेगा, दिखेगा ना? हम्म वैसे क्या है, इनकी घातें तीन तीन है, इनकी क्या है तीन तीन है, इसकी दो है। ये आपस में नहीं जुड़ने वाला है, जबरदस्ती वाला काम नहीं है। डिस्कनेक्ट और रिकनेक्ट हो रहा है ये, देखिए ये आपस में नहीं जुड़ेगा, नहीं जुड़ेगा। ये ये और ये जुड़ जाएगा, तो पाँच एक छः सात तेरह, ये थर्टीन एक्स का पावर थ्री, लेकिन ये बेचारा अपना अलग घर बना के ऐसे ही रहेगा, ये बस ये आंसर होगा।
समझ में आया ना, ये क्या होगा, इसका आंसर होगा। तो अब बहुत ज़्यादा डिटेल ना बढ़ाते हुए आगे बढ़ते हैं। आपने जोड़ना सीख लिया है, कैसे जुड़ता है आप समझ गए हैं। अब हम देखेंगे घटाना। और घटाना भी ऐसे सेम टू सेम होगा, आप कर लीजिए, हम्म, सभी कर लेंगे ना। जैसे जोड़ना था वैसे ही घटाना है, उसमें जुड़ रहा था इसमें घट जाएगा बस, और कुछ नहीं। चलो यहाँ आ जाओ, इसका आंसर कितना आएगा जरा बताइए। अगर नाइन एक्स का पावर फाइव से टू एक्स का पावर फाइव को हम सबट्रैक्ट करेंगे तो कितना आएगा? यूपी डीएलएड के ये फ़र्स्ट सेमेस्टर के सिलेबस की बात हो रही है, ये कहीं कक्षा तीन वाले का नहीं पढ़ाया जा रहा है। सेवन एक्स की पावर फाइव आएगा, आ, फिजा खान का आ रहा है। नहीं भाई रिकवरी नहीं हुई वीडियो की, कोर्स का रिकवरी जो है ना वो पॉसिबल नहीं है, साढ़े पाँच छः सौ जी बी डाटा है। बात करेंगे बाद में, कल मैंने बताया था उसके बारे में। हाँ ये आपस में क्या करेंगे, घट जाएगा, इसमें से घटेगा तो ये क्या आएगा, सेवन आएगा, सेवन एक्स का पावर फाइव। इसी तरह से एक दो और देख लीजिए। अगर मैंने लिखा उन्नीस यक्स और माइनस तीन यक्स, तो भैया इसमें यक्स यक्स क्या है, समान चर है ना, तो ये गुणांक गुणांक आपस में घट जाएंगे, सिक्सटीन एक्स आएगा। आप लोग सोच रहे होंगे का एक का एक ही रहता है, नहीं, एक के साथ कई लोग का कनेक्शन हो जाता है कभी कभी, वक्त बुरा होता है। देखो कैसे, जैसे तीन यक्स वाई जेड का स्क्वायर, हाँ, माइनस नौ यक्स वाई जेड का स्क्वायर, ये अब सही है। अब बताओ इसमें, इसमें कुछ दिमाग लग रहा है? देखिए इनमें यक्स है, इसमें भी यक्स है, इसमें भी वाई है, इसमें भी वाई है, इसमें जेड है, इसमें जेड है, घातें भी सब में बराबर बराबर ही लग रही हैं। तो अगर ऐसी स्थिति बनती है तो ये आपस में घट जाएंगे और इसका आंसर आएगा चार यक्स वाई जेड का स्क्वायर। ठीक है, ये आंसर है। लेकिन एक चीज और ध्यान रखना, एक चीज और ध्यान रखना, अगर यहाँ पर अगर का मगर हो गया, ये घात दो हो गई, तब क्या होगा बताइए? अगर यहाँ पे स्क्वायर लगा दिया एक्स पे तब क्या होगा? देखिए बहुत ही समझने वाली चीजें हैं जो मैं बता रहा हूँ, ये कहीं कोई बताता नहीं जल्दी से, नहीं तो फटाफट फटाफट खत्म करते हैं चटर पटर करके। हम इतना डिटेल में इसको पटक पटक के बताते हैं कि तुम सीख जाओ बस। ये अब घटेगा ही नहीं, अब ये घटेगा नहीं।
जैसे एक नॉन वेज वाले और वेज वाले की आपस में नहीं पटती है, एक एक जगह बैठ के नहीं खा सकते, समझ रहे हो ना कि नहीं? जैसे बहुत से लोग होंगे, वो अलग बात है। अब कहो कि बगल में बैठ के कोनो नॉन वेज खा रहा है, बकरा छकड़ा खा रहा है, तो कोनो बगल में बैठ के साग भात तो खाएगा नहीं, हाँ समझ रहे हो ना? वैसे ये क्या होंगे, आपस में घटेंगे नहीं, ये सब सबट्रैक्ट नहीं होने वाले। हाँ, इसका अगर आंसर लिखना जाए तो यही आएगा जितना है। इसको ऐसा नहीं कि नहीं लिखेंगे, प्रक्रिया करेंगे एक्टिविटी, इनको ऐसे लिख देंगे बस, यही इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो ये आप सीख गए। मेन पॉइंट पे आते हैं, गुणा वाला, मल्टीपल वाला थोड़ा सा अलग है, ये थोड़ा सा अलग है। कैसे, चलिए जल्दी से आगे बढ़ते हैं। आपने सीखा बीजगणितीय व्यंजकों का जोड़ना घटाना और गुणा और भाग अब सीखेंगे। हाँ, इसमें कुछ ये उल्टा पुल्टा करके भी पूछ सकता है, ऐसा नहीं है। देखो समझो कैसे, ये उल्टा पुल्टा करके भी पूछ सकता है। मतलब जैसे अगर आपसे कहीं ऐसे दे दिया कि वन अपान फाइव यक्स का three minus one upon three x का पावर ये थ्री, तब इसको भी आपको करना पड़ेगा। करके बताइए कितना आएगा, टू एक्स का पावर नाइन माइनस यक्स का पावर नाइन। जैसे यहाँ पर दे दिया एक सौ अट्ठाईस यक्स का स्क्वायर वाई माइनस एक सौ पच्चीस यक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, क्या आएगा? कर लेंगे आप लोग इसे? भाई देखो बातचीत ना करो, बातचीत ना करो। प्रीति, सुप्रिया, अजय, दिव्या और ये कुछ लोग हैं जो कुछ अलग ही दुनिया में जी रहे हैं, पढ़ाई पे ध्यान दीजिए, वरना ये जो यहाँ पे हो रहा है ना ठीक नहीं है। आइए चलिए आगे बढ़ते हैं, डिस्टर्ब नहीं करिए। इनको कर लीजिएगा ना आप लोग। गुणा भाग में क्या करेंगे बताते हैं। देखिए इधर साइड दो कॉलम बना लीजिए। जैसे अगर तीन का दो में गुणा करते हैं तो छः हो जाता है। हुँ? वैसे अगर यक्स का यक्स में मल्टीपल करते हैं तो यक्स का पावर टू हो जाता है। और आगे देखिएगा, ध्यान दीजिए, नौ का अगर चार में गुणा करेंगे तो छत्तीस। उसी तरह से अगर यक्स का स्क्वायर का अगर हम यक्स में गुणा करेंगे तो यक्स घात तीन। अच्छा, इसमें से कितने लोग हैं जो इसको समझ गए? नहीं समझे ना तो मैं बताता हूँ। देखिए, हाँ, जोड़ने और घटाने में तो ये होता था कि घातें बराबर होनी चाहिए, चर इक्वल होना चाहिए, तभी जुड़ेगा तभी घटेगा। लेकिन गुणा में ऐसा नहीं है, गुणा में कुछ भी हो सब चलेगा। ये संविधान पर आधारित है एक प्रकार से। जैसे आपका मैं सब चीज ले जा करके क्या मैं जोड़ता हूँ शादी ब्याह वाली बात में ना, क्योंकि आप लोग को समझ में आता है अच्छे से। तो जैसे हमारा देश और समाज क्या चाहता है कि एक जाति के लोगों की ही शादी एक मतलब साथ में होगी, तभी देश और समाज स्वीकार करेगा, मतलब सॉरी समाज। हम्म? लेकिन संविधान क्या कहता है, जिसको तुम चाहते हो ना उसी के साथ संविधान स्वीकार करेगा। आप किसी के साथ भी रह सकते हो, शादी ब्याह कर सकते हो, जिंदगी बिता सकते हो, ये संवैधानिक है। तो मल्टीपल में कुछ ऐसा ही है, इसमें कुछ भी नहीं देखना है, इसमें ना घातें बराबर देखनी है ना चर बराबर देखना है, जो भी रहेगा सबका गुणा हो जाएगा, सबका मल्टीपल हो जाएगा। लेकिन कैसे होगा क्या होगा ये देखिए, मैं थोड़ा डिटेल में बताता हूँ, इधर समझिए। जैसे अगर मैंने लिखा यहाँ पर तीन यक्स का स्क्वायर और गुणा नौ यक्स का पावर पाँच, यहाँ पर घात अलग है, यहाँ पर भी अलग है, लेकिन इनका क्या होगा, आपस में गुणा हो जाएगा। पहले तो गुणांक गुणांक का गुणा हो जाएगा, तीन का नौ में गुणा हो जाएगा तो तीन नौ सत्ताईस, और फिर क्या होगा, कुछ लोग कह रहे होंगे पांच दूना दस हो जाएगा, नहीं, घातें जुड़ जाती हैं, गुणा होता है किसका, नीचे नीचे के नंबर का, ठीक है, गुणा होता है किसका, नीचे नीचे नंबर का होता है। तीन का नौ में हुआ तो सत्ताईस, और ये दोनों जुड़ जाएंगे तो यक्स का पावर सेवन। समझ में आया ना, आया ना सभी को समझ में? जैसे अगला देखिए, अगर यहाँ पर हमने लिखा y इंटू वाई का स्क्वायर इंटू वाई जेड, अब यहाँ से समझना थोड़ा सा साथियों, यहाँ पर y का पावर वन है, यहाँ पर टू है, यहाँ पर वन है, यहाँ पर वन है, तो गुणा करने पर जो सभी समान समान चर हैं उनकी घातें जुड़ जाएंगी, और जो असमान चर है उसकी घात नहीं जुड़ेगी, वो वैसे का वैसे ही अलग थलग पड़ा रहेगा अकेले में। देखो जैसे ये घात एक है, इसकी दो है, इसकी एक है, इनकी क्या होगी, आपस में घातें जुड़ गई, दो एक तीन एक चार, और ये बेचारा जेड अकेले था, ये अकेले ही बगल में कहीं किनारे पड़ा रहेगा, ये किसी के साथ जुड़े उड़ेगा नहीं। वैसे देख लो, जैसे वैलेंटाइन डे में पार्क में जाओगे तो जो जो जोड़ी जोड़ी वाले हो तो आपस में अपना लगे रहेंगे, बातचीत करते रहेंगे। जो हम लोग जैसे बेचारे अकेले जाते हैं इधर उधर घूमते रहते हैं वैसे, समझ रहे हो, कुछ समझ रहे हो कि नहीं? आप लोग समझ गए ना? चलो ठीक है, बस इससे ज्यादा नहीं।
तो इनके देखिए, इनके समान पद थे, वाई इसमें भी था, वाई इसमें भी था, वाई इसमें भी था, इनकी घातें जुड़ गई आपस में। लेकिन ये जेड अकेला था, इसमें और कहीं कोई जेड नहीं था दूसरा, तो इसलिए क्या हुआ, इसकी घात कहीं नहीं जुड़ी, ये वैसे का वैसे रह गया, जैसे था वैसे ही। अब चलिए आगे, अगर मैंने लिखा है यहाँ पर तीन, काय को तीन लिखें, यक्स का power five into x into x का पावर सेवन इंटू यक्स का पावर माइनस टू। अब बताइए ये कितना आएगा, जल्दी बताइए। अमित सिंह पहले पढ़ाई कर लीजिए फिर बताते हैं कितना आएगा। देखिए मैं बताता हूँ, यहाँ ध्यान दीजिए आप लोग। ये थर्टीन है ना, तेरह है, इसमें और किसी में कोई भी नंबर नहीं दिख रहा गुणांक में, हाँ? सभी में गुणांक में वन ही है। क्या है, गुणांक में वन है, इसमें भी वन है, इसमें भी वन है, वन है, वन है, सब में वन है। तो भैया ये थर्टीन का थर्टीन ही रहेगा, क्योंकि तेरह का गुणा किसी में करेंगे तो वो तेरह ही आएगा, तो ये तेरह ही रहेगा। अब घातों पे आते हैं, घात पे ध्यान दीजिए, यहाँ पर घात पाँच है तो ये ऐसे लिखते चलेंगे, ये पाँच, ये वाला पाँच इसमें जुड़ जाएगा, ये वाला, ओ रुक जा भाई, ये वन है ना, तो ये वन भी इसमें जुड़ जाएगा, फिर ये सेवन है ये भी जुड़ जाएगा, और फिर ये माइनस का टू है ये भी जुड़ जाएगा। ये होती पूरी कहानी। गुणा करने पर घातें जुड़ जाती हैं। तेरह की घात पावर सोलह आ रहा है, किसका, इनका नाम है पूजा श्री, ठीक है पूजा श्री, बहुत अच्छे। ये पाँच पाँच दस एक ग्यारह, ग्यारह सात अठारह, अठारह में से दो घट जाएगा सोलह आएगा, हाँ? थर्टीन यक्स घात सोलह, थर्टीन यक्स घात सोलह आएगा। समझ में आया ना? ये माइनस में थी घात इसलिए घट गई, याद रखना। ये होता है मल्टीपल, ये होता है गुणा, ठीक है। समझ में आ रहा ना सभी को? आ रहा है तो बोलिए हाँ, और क्लास को लाइक करिए पहले। आप लोग लाइक नहीं कर रहे बिल्कुल, अंदर से दिल तो पहले भी टूटा है, जो कुछ बचा कुचा है थोड़ा मोड़ा वो भी चटनी बना दे रहे हो। हाँ? भाई लाइक तो करो ना यार, जल्दी से सभी साथी फटाफट लाइक करेंगे तभी आगे बोलेंगे कुछ अब हम, नहीं तो बोलेंगे ही नहीं अब, वैसे भी बोल चाल बंद है। चलो जल्दी करो भाई फटाफट। अभी कुछ लोग सोच रहे हैं, जल्दी करो भाई सभी, सभी जितने भी साथी जुड़े हैं फटाफट लाइक करेंगे सेशन को, और अपने दोस्तों में तो कम से कम शेयर कर दीजिए, आज तो कर दीजिए।
जल्दी करिए, आगे बढ़ते हैं। तो आप लोग ये मल्टीपल करना सीख गए, कुछ क्वेश्चंस भी हम आपको दिखाएंगे बुक में से। एक मिनट भाई, चटनी ना बनाओ, लाइक करो जल्दी से। हाँ, क्या था इसमें? मल्टीपल ना, हम्म इसमें इतना ही था, जोड़ना घटाना ही था फिलहाल, गुणा था नहीं आपके सिलेबस में, फिलहाल मैं पढ़ाई देता हूँ, ठीक है। तो जैसे अगर मैंने अब पूछा कि तीन एक्स घात पाँच into x y into z, इनका मल्टीपल करेंगे तो क्या आएगा? तरीका मैंने बता दिया है, सब कुछ आपको बता दिया, कुछ बचा नहीं है। सोचिए और बताइए क्या आएगा। देखिए बहुत सिंपल सा है, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन करवाते हैं तो थोड़ा टाइम तो लगता ही है। भाई कौन है ये? देखो यार नंबर नीचे चल रहा है ना भैया, जिनको इंक्वायरी करना है उस पर कांटेक्ट करिए, निवेदन है। यहाँ पे कमेंट में सब रिप्लाई नहीं हो पाएगा, नंबर पे संपर्क करिए, नंबर पे। चलिए साथियों, इसमें यक्स है, इसमें भी यक्स है, इसकी पावर वन है, इसकी पावर फाइव है, इसमें कोई घात नहीं तो वन है, इसकी भी वन है। मैंने बताया था कि जब वेरिएबल्स इक्वल होते हैं तो उनकी घातों को आपस में जोड़ लिया जाता है और गुणांक का गुणा कर दिया जाता है, ठीक है। तो तीन का गुणा करेंगे वन में तो तीन ही रहेगा, इसका गुणांक भी वन है तो तीन ही रहेगा। यक्स का पावर यहाँ पर पाँच है, यहाँ पर एक है, तो ये हो जाएगा यक्स का पावर छः। वाई का वन है, जेड का भी वन है, तो ये वाई का वन और जेड का भी वन, ये आंसर हो गया। समझ में आया ना? चले आगे बढ़े। अगला देखिए, अब आप लोग मुझे लगता है कि गुणा करना तो सीख ही गए हैं, थोड़ा सा और एक एक स्टेप आगे बढ़ा देते हैं। हाँ नहीं, बहुत ज़्यादा हो जाएगा मुझे लग रहा है, डीएलएड के अनुसार तो नहीं सही है बहुत ज़्यादा। हम्म इसमें कुछ अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन का जोड़ना घटाना दिया गया भाई, उनको देख लो। हम्म ठीक है, चलिए क्वेश्चन पे आइए। तीन ए प्लस दो बी में सिक्स बी प्लस ए को जोड़िए, बताइए कौन कौन जोड़ लेगा? तीन ए प्लस टू बी में सिक्स बी प्लस ए को जोड़ना है। हम्म कौन कौन जोड़ लेगा ये बताओ। देखिए ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है, परीक्षा में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं डीएलएड वालों से।
देखो भैया समझो पहले थोड़ा सा, जैसे अगर मैं कहूं कि तीन में सात को जोड़ो या फिर सात में तीन को जोड़ो, तो मुझे नहीं लगता कि दोनों में कोई अंतर है। हाँ? अब एक तमाचा मारना ही है तो इस पे मारोगे तब वो उतने मजा आएगा, इस पे मारोगे तब वो उतने मजा आएगा, तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा ना। वैसे ही, लेकिन अब इसमें इसके अलावा यहाँ कहीं नहीं मारना और कहीं नहीं, अलग हो जाएगा। तो देखो समझो इधर साइड में, इनका मतलब मैं ऐसे क्यों बोला, क्योंकि इनका जो क्रम है उनको बदलने से जोड़ने में मान में कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो वैसे इनको हम क्या करेंगे, इनको दोनों को जोड़ना है, तो पहले तीन ए धन दो बी लिखा और प्लस का साइन लगा के इनका सीरियल बदल देंगे, तो ये ए और धन ये सिक्स बी, ब्रैकेट लगा दीजिए, ठीक है। तो साथियों ये कोष्टक खुलेगा तो थ्री ए हो जाएगा, प्लस टू बी हो जाएगा और plus A plus six B. प्रक्रिया पूरी करेंगे, अगर जल्दी से आंसर लाना है तो एक ही लाइन में हो जाएगा, लेकिन हमें जल्दी नहीं करना है। जो ये सजातीय पद हैं आपस में जुड़ जाएंगे, तीन में एक जुड़ेगा तो चार ए, दो बी में छः बी जुड़ेगा तो धन आठ बी, ये आंसर हो जाएगा फाइनल में। ये आपके परीक्षा में डीएलएड में पूछा गया प्रश्न है, 2018 में पूछा गया था फ़र्स्ट सेमेस्टर में परीक्षा में, तो याद रखना इसे कि इस तरीका का प्रश्न आपको आने चाहिए अगर जोड़ने के लिए आ गया। अच्छा ये बताइए, घटाने वाला भी ऐसे कर लेंगे आप लोग? क्यों भाई, कर लेंगे कि नहीं? हाँ सभी कर लेंगे ना, कोई दिक्कत नहीं ना? चलो नौ बी का स्क्वायर माइनस सेवन में से में से बी का स्क्वायर घटाइए। चलिए घटा के बताइए कितना आएगा, कितना आएगा, सब्ट्रैक्ट करिए। देखिए इस तरह के भी प्रश्न आपके परीक्षा में आते हैं, इसलिए मैं करवा रहा हूँ। आइए बताता हूँ, देखो ध्यान से। यहाँ पे हल लिखिए, इनको ऐसे लिख दीजिए पूरे इज्जत के साथ जैसे भी थे। इसको घटाना था, माइनस का चिन्ह लगा के इसको ब्रैकेट में लिखेंगे। याद रहे कि ब्रैकेट जरूर लगाना। ये नाइन बी का square minus seven minus B का स्क्वायर, ये सजातीय पद है, आपस में घट जाएंगे।
सिर्फ गुणांक गुणांक घटता है, आपको पता है ना। तो नाइन से वन सब्ट्रैक्ट होगा तो कितना आएगा, एट, और बी का स्क्वायर वैसे रहेगा, माइनस का सेवन, ठीक है। ये बताइए इसमें से कितने लोग हैं जिनको नहीं समझ में आया कैसे आया? ईमानदारी से बताना कि किसको किसको नहीं समझ में आया। हाँ, कोई है ऐसा जिसे ना आया हो समझ में? एक और देखिए, जैसे अगर मैंने कहा कि पंद्रह एक्स के पावर पाँच वाई में से सात एक्स वाई घटाइए, कितना आएगा? इसको घटाएंगे तो कितना आएगा? मैं बताता हूं यहाँ पे, समझो भैया, ये पंद्रह यक्स का पावर पाँच वाई माइनस ये सेवन एक्स वाई, यही आंसर आएगा ये, क्योंकि ये घटेगा नहीं, ये घटेगा ही नहीं, इसका आंसर यही आएगा। लक्ष्मण जी वही तो बता रहा हूँ, ध्यान से देखो तो पक्का आएगा, सबको आएगा समझ में, ठीक है। चलो आगे बढ़े, योगेंद्र सिंह, तो ये हो गया आपका घटाना हो गया, हाँ? जोड़ना हो गया। इसी तरह का इसमें एडिशन भी ऐसे ही होता है, सेम टू सेम। तीन पद में भी देख लीजिए, चार यक्स धन तीन वाई, लिखिए चार यक्स धन तीन वाई, आठ प्लस दो यक्स, और इसमें एक पद और भी है, अजीब टाइप का है, वो कहाँ गया, मिल जा भाई, दो वाई माइनस पाँच को जोड़िए, सभी को जोड़िए। बताइए इन तीनों पदों को जोड़ेंगे तो कितना आएगा? भाई मुन्ना कौन है, ये काहे को गाली दे रहे हैं? कह रही है कि मुन्ना मानोगे कि नहीं, गाली दूं मैं, गाली भी अच्छी दे लेती हूँ और मुंह नाक सब तोड़ दूंगी। अच्छा है, ऐसा ही होना चाहिए। मुन्ना कुमार को ब्लॉक कर दीजिए पाँच मिनट के लिए, और अगर ये पाँच मिनट के बाद ना माने तो इनको गाली देना शुरू करो फिर, ठीक है। चलो <coughs> बताइए कितना आएगा?
कितना आएगा? आइए बताते हैं, देखिए ध्यान दीजिए। ये four x plus three y, इसमें जोड़ना था तो आप बीच में प्लस का साइन लगाओगे, आठ प्लस दो एक्स। देखिए अगर जोड़ना है तो अक्सर ब्रैकेट लगाने की ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। अगर घटाना होता है तो कोष्ठक जरूर लगाते हैं। तो ये जोड़ना था टू वाई माइनस पाँच, क्योंकि घटाने में ब्रैकेट नहीं लगाओगे तो आंसर गलत हो जाता है कहीं कहीं। जो जो सजातीय पद हैं आपस में जुड़ जाएंगे। फोर एक्स में टू एक्स जुड़ जाएगा, कोई और एक्स वाला है क्या? नहीं है ना, तो ये कितना हो जाएगा, छः एक्स हो जाएगा। तीन वाई में ये दो वाई जुड़ जाएगा तो ये हो जाएगा पाँच वाई, और ये आठ में ये पाँच, क्या होगा, जुड़ेगा कि घटेगा? जुड़ेगा कि घटेगा? ये प्लस है ये माइनस है, भाई इन दोनों में क्या होगा, आकर्षण होगा ना। देखे हो कभी लड़का लड़का में आकर्षण हुआ है? नहीं ना, लड़का लड़की में हो जाता है, लड़की लड़का में हो जाता है। तो ये क्या है, आप जानते हो कि नहीं? वो फिजिक्स पढ़े हो कि नहीं? एनोड और कैथोड पढ़े हो, पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज, अभी उसके बारे में बाद में समझाएंगे। चलो, दोनों का चिन्ह अलग अलग है तो ये आपस में सबट्रैक्ट होंगे, जुड़ेंगे नहीं, तो ये घट जाएगा, प्लस का तीन आएगा। जो इसमें फिजिक्स वाले होंगे, ट्वेल्थ में मैथ से पढ़े होंगे, वो अच्छे से समझ गए होंगे। हम्म, बायोलॉजी वाले होंगे तो वो कुछ और भाषा समझे होंगे। चलो ठीक है, हो गया तो ये फिर सही है ना। चार में दो एक्स जुड़ा तो छः एक्स, और ये तीन और ये दो, पाँच वाई हो गया, और ये तीन हो गया। आप लोग कर लेंगे ना इस तरह से। अब एक मैं क्वेश्चन दे रहा हूँ, उसे करके बताइए। नेहा वर्मा जी बताइए, बिल्कुल बताइए, मैं देखता हूँ। ये ले लो भाई, लो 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 क्वेश्चन लो, बताओ। Four a plus five b में से तीन ए प्लस टू बी घटाइए। चलिए इनको घटाइए आपस में फटाफट, कितना आएगा? ठीक है, इलाहाबाद से हो लेकिन आप अपने घर में ही बैठे रहो क्योंकि बाहर बड़ी ठंडी है।
अजीत सिंह, आप बहुत कूड़ा करकट लगाए हो नाम में आगे पीछे, इसलिए थोड़ा सा कम अच्छा लग रहा है। आप PVR study application download करिए और एप्लीकेशन में जा करके ना आप BASIC_MATH बिल्कुल जीरो लेवल से सीखिए, एकदम शुरू से, बहुत बेहतर समझ में आएगा। एक बार जरूर डाउनलोड करें आप सभी PVR study application play store से। अब तो इसमें बोरिंग सी लगने लगी, मुझे लगता है कि हो जाएगा, कर लोगे ना आप लोग। नेहा वर्मा जी ठीक है, योगेंद्र सिंह, डॉली राजपूत। बी में से सी को घटाइए, बताइए क्या आएगा। बड़ा गजब सा सवाल है। बी में से सी को घटाइए, क्या आएगा? घट जाएगा कि नहीं? हम्म, द्विआधारी आधारी सब बताएं, जिसे बाइनरी बोलते हैं, बाइनरी नंबर सिस्टम बोलते हैं द्विआधारी को, इंग्लिश में बाइनरी बोलते हैं, हिंदी में द्विआधारी बोलते हैं। ए प्लस थ्री बी कौन बताया? हम्म? सबसे पहला जवाब है पूजा मिश्रा का, सही भी है, अनुपम का भी सही है, लक्ष्मण जी कुछ और ही कह रहे हैं, ठीक है। देखिए जो नहीं घट सकता है उसको चिन्ह लगा के वैसे लिख देते हैं, समझ रहे हो ना? जो नहीं घट सकता उसको क्या करते हैं, चिन्ह लगा के वैसे लिख देते हैं। जैसे देखिए जब हम लोग छोटे थे, स्कूलों में पढ़ते थे, किसी के घर में किसी गार्जियन की डेथ हो जाती थी, कुछ गड़बड़ हो जाता था, तो स्कूल में कंडोलेंस होता था, है ना। वहाँ पे एक मिनट का सर जी शोक करने को बोलते थे, फिर सब लोग अपने घर जाते थे। उसमें कुछ ऐसे भी लड़के होते थे जो दुखी तो नहीं होते थे, दुखी होने का नाटक सा करते थे, बाकी बीच बीच में नीचे मुड़ी करके खिसी आते, मतलब हंसते भी थे, समझ रहे हो? तो ये आपस में क्या करेंगे, घटेंगे तो नहीं, लेकिन घटने का नाटक करेंगे, मतलब चिन्ह लगा के लिख दिए जाएंगे, बस घटेंगे नहीं आपस में, ये सब ट्रैक नहीं होंगे, बस ऐसे ही, समझ रहे हो ना? तो इसी तरह से अगर कुछ भी बोला जाए, जैसे कहा जाए कि नाइन एक्स वाई से एक्स वाई घटाइए, तो क्या ये भी ऐसे होगा? हिंदी में राइटिंग थोड़ी अच्छी नहीं है, इंग्लिश मुझे आती नहीं है, बस केवल मैथ में अच्छी है। कितना आएगा? कोई कह रहा है कि ऐप में चार्ज लगता है, भाई बिना चार्ज के ज़िंदगी नहीं चल रही है। हम्म? मेहरारू लड़का नहीं ना, लेकिन तब वो ज़िंदगी तो आया मैं, कुछ तो लगेगा ही ना। चलो फट से बताओ कितना आएगा।
देखिए ये उसकी तरह नहीं है, इसमें समानता है। ये दोनों सजातीय पद हैं अगर पढ़े हो तब। ये nine x y minus x y, इनको घटाएंगे, ये गुणांक आठ है, इसका वन है, यहाँ पर कुछ नहीं है, तो ये आठ यक्स वाई आएगा। समझ रहे हो ना आप लोग? मुझे लगता है कि आप सब समझ गए हो, अब कुछ नहीं बचा है। कुछ क्वेश्चन दे देते हैं, लिख लीजिए। दो एक्स फोर एक्स में, चलो जोड़ो फटाफट, जोड़िए जोड़िए सबको। पहला है दो एक्स में दो एक्स में फोर एक्स कितना आएगा, जोड़ के बताइए। देखिए आपके सेमेस्टर सिलेबस का है जो मैं पढ़ा रहा हूँ, डीएलएड वाले बिल्कुल इसे नजरअंदाज मत करना जिनको नहीं आता है। मैथ्स में पूरे 25 में 25 नंबर मिलते हैं, बैक लगने की बात तो भूल जाओ। मैथमेटिक्स में बीटीसी में फुल नंबर मिलता है, 25 में 25 मिलता है। बस सिर्फ और सिर्फ सिलेबस पढ़ के रेडी किए रहो। इससे थोड़ा अगल बगल भी, हाँ, इनको भी जोड़िए। एक बटा दो यक्स वाई और धन एक बटा दो यक्स वाई, एक बटा पाँच यक्स का स्क्वायर वाई प्लस एक बटा सात यक्स स्क्वायर वाई प्लस तीन यक्स स्क्वायर वाई। इनको भी जोड़ना। जिनको सीधा सीधा गिनती को जोड़ना आता है वो इसको कर लेंगे, जिनको जोड़ना घटाना पहले से नहीं आता इनको कैसे करेंगे, कर लेना। ठीक है, थोड़ा थोड़ा बफरिंग हो रहा है। तो आज क्लास बहुत बड़ी नहीं चलेगी, अब यहीं पे एंड करेंगे। मुझे लगता है कि ये सब हो गया, जोड़ घटाना गुणा भाग। हाँ, इसमें एक और भी विधि है, वो मैं बताया नहीं, व्यवकलन विधि और वैकल्पिक विधि। ए भाई रुक जा एक मिनट। एक पदीय व्यंजकों का व्यवकलन बताएं या ना बताएं कोई मतलब नहीं है। जैसे इनको मैंने जोड़ने को बताया था ना, ऐसे ऐसे अगल बगल में, तो बगल बगल में भी जुड़ जाते हैं, नीचे ऊपर भी जुड़ते हैं। देखो कैसे, इनको जैसे अगर मैंने कहा जोड़ने को ना, तो इनको जोड़ने का ये भी एक तरीका है, ये बगल बगल में है, हाँ? और इनको एक तरीका ये भी है, इनको नीचे ऊपर करके भी जोड़ सकते हैं, एक के ऊपर दूसरे को बैठा दो, ये ऐसे दो एक्स के नीचे फोर एक्स को लिख दो ऐसे, तब भी ये छः एक्स आया। ये दो तरीके से इनको कर सकते हैं।
ठीक है, समझ में आया ना सभी को? तो ये तरीका होता है, फटाफट लिख लीजिए। कुछ भी डाउट है, कुछ भी कहना है तो बताइए। ठीक है, समझ में आया ना सभी को? तो इस तरह से आप लोग करेंगे। कुछ हम यहाँ पर अभ्यास प्रश्न दे रहे हैं, आप लोग उन्हें लिखिए और घर से जरूर करिएगा, क्योंकि आप लोगों की मांग होती है कि भाई अभ्यास प्रश्न नहीं देते हैं, मजा नहीं आती है। तो मजा आनी चाहिए थोड़ा बहुत ना। और जिसको ज़्यादा मजा लेनी है वो जा करके अक्षरा के सारी पवन और कंगना रनौत को देखें, समझ रहे हो ना? चलो देखो इधर, जिनको पढ़ने में थोड़ी बहुत चाहिए वो इधर आ जाएं। लिखिए फोर ए प्लस तीन बी और प्लस वन को सात एक्स प्लस ए में जोड़िए। देखिए है तो अलग तरह का ये, लेकिन आप जोड़ के देखना। दूसरा तीन एक्स प्लस नौ में सात एक्स और ये ऐसे को जोड़िए, इनको जोड़िए आपस में। तीन एक्स और ये पाँच एक्स धन एक, इनको क्या करिए, गुणा करिए। अब ऐसा हमें लगता है इस तरह वाला नहीं बताया हूँ ना। हम्म, अगला देखिए, फाइव ए प्लस सेवन तथा टू ए माइनस फाइव को घटाइए। इनको क्या करिए, घटाइए आपस में। ठीक है, seven x y plus nine x y plus x y को जोड़िए। बस ऐसे ही क्वेश्चन आप लोग की किताबें दी होंगी, कर लीजिएगा, इसमें और कुछ था नहीं। आपका ये चैप्टर खत्म हो गया, पता नहीं क्या हुआ इसमें, देखने दीजिए। इसमें दोनों तरह के लोग हैं, कुछ लोग हैं जो ये सारी चीज़ें समझ गए हैं, कुछ लोग हैं जो नहीं समझे हैं। ये थोड़ा सा अलग है, मतलब इसे कुछ ज़्यादा ही समझने की ज़रूरत है, क्योंकि ये जल्दी से समझ में नहीं आता है। एक्चुअली ये बात करें तो अलजेब्रा में आता है, एडवांस में थोड़ा सा। तो चलिए इसमें हम थोड़ा सा और भी आगे आज बता देते हैं, अभ्यास प्रश्न करवा देते हैं। अ, शिल्पा केसरवानी जी गुड इवनिंग, अ, सत्यम जी गुड इवनिंग। आप लोग ये बताइए कि आप सभी को टेबल कितने तक याद है, पहाड़े ईमानदारी से बताइए, तब तक हम इसको रेडी करते हैं।
आप लोगों को टेबल कितने तक याद है? आप लोग कहेंगे इसमें इसका क्या मतलब है, टेबल ओबल का मतलब है। अगर आपको मैथ्स पढ़ने हैं ना तो छोटी-छोटी चीजें आपको पता होनी चाहिए। एक और भी सवाल कर रहे हैं, ध्यान से सुनिए। अगर मैंने कहा कि 80 और 90 यानी 8080 एंड 9090 के बीच में कितनी प्राइम नंबर है, एक शब्द में जवाब दीजिए तुरंत। 80 और 90 के बीच में कितनी अभाज्य संख्याएं हैं, कितनी हैं? ये छोटी-छोटी बातें आपकी जुबान पे रहनी चाहिए। जैसे कोई आपसे आपका नाम पूछता है तो आप पट से बता देते हैं ना, वैसे झट से आपको बताना चाहिए। देख रहे हो ऐसे ऐसे जुड़े हैं, क्या कहें, कोई 22 बता रहा है, कोई 40 बता रहा है, मतलब ऐसा लग रहा है कि इनके ससुरारी से गिफ्ट आया है इतना, क्या कहें, चलो जाने दो। चलिए आगे बढ़ते हैं। आज क्या है टॉपिक, तो फिलहाल अलजेब्रा का ही चलेगा। क्वेश्चन जो पूछा था वो मैं सब करवा चुका हूँ। लाइव नंबर आज 27 है, क्लास नंबर 27 है। क्यों 27 है कि क्या है भाई? 27 ही है ना? हम्म, ठीक है, ओके। तो मैंने ये जो पूछा था पहले उसका जवाब दे देते हैं, क्योंकि कुछ छात्र इंतजार में होंगे कि बताया जाए। मैंने पूछा था कि 80 और 90 इनके बीच में कितनी अभाज्य संख्याएं हैं। अभाज्य संख्याएं के बारे में आप तो नहीं पढ़ाएंगे, लेकिन इसका जवाब देते हैं। देखिए एक्चुअली जो संख्या कम से कम दो नंबर से पूर्णतः डिवाइड हो जाती है वो भाज्य संख्या कहलाती है, मिनिमम दो से, लेकिन उसमें वन को नहीं गिनते हैं क्योंकि वन से तो सारी नंबर डिवाइड होती हैं। पूरी तरह सुन लीजिए, वो संख्या जो वन से और खुद से, वन से और खुद से, मतलब जैसे 8080 की बात करें तो 80 खुद से अपने आप से पूरी तरह से डिवाइड हो जाए और भी किसी एक संख्या से फुली डिवाइड हो तो वो भाज्य संख्या कहलाती है। ठीक है, कुछ लोग जैसे सतासी हो गया, 87 हो गया, या 21 हो गया, 33 हो गया, 99 हो गया, इनको भी अभाज्य समझ लेते हैं। ये उनकी बहुत बड़ी भूल है, समझ रहे हैं ना। तो इसमें अगर हम बात करें 80, 81, 82, मुझे लगता है कि 83 एक क्या है, अभाज्य संख्या है। चौरासी, पचासी, छियासी, सतासी, अठासी, नवासी और ये 89 है। क्यों, सही है ना? और कोई भी संख्या अभाज्य नहीं है। इसका सही जवाब था दो। जिन लोगों ने दो बताया था उनका सही है। 80 और 90 के बीच में सिर्फ और सिर्फ दो अभाज्य संख्याएं हैं।
ठीक है, कितनी है? दो अभाज्य संख्याएं हैं। अभिनीश पटेल, मोनू, कॉमेडी मौज, भूख लगी है, अच्छा अभी लंगर परोसेंगे, बैठे रहो, हाँ दिल थाम के बैठो, लंगर मिलेगा अभी। चलो तो आगे टॉपिक पे बढ़ते हैं। अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन के बारे में कल चर्चा हुई थी, तो आप लोग मुझे इसका जवाब फटाफट बताइए, ईमानदारी के साथ, पूरी ईमानदारी से, शिद्दत से, हाँ वफादारी के साथ बताइए। अगर हम इसका मल्टीपल करने को बोलें तो क्या आएगा? आप कुछ भी कर रहे हैं, अगर आपको मैथ सीखना है ना, ये सबके लिए है, ये मास्टर क्लास है, सबके लिए है। बताइए, जल्दी करिए। जो बातचीत कर रहे हैं इनको सर ब्लॉक करिए आप जल्दी जल्दी। जो भी फालतू की बातचीत कर रहा है इनको ब्लॉक करिए, सुन रहे हैं ना? हम्म, तुरंत, बिल्कुल कुछ नहीं पूछना, कुछ नहीं बोलना है। फिर पढ़ने वाले रहेंगे, दो ही रहेंगे, वो ठीक है। चलो ठीक है। आ, इसका जवाब जो सबसे पहले दिया मैं कमेंट उनका देख पा रहा हूँ। आइए हम इस पे चर्चा करते हैं, आगे बात करते हैं। कल मैंने इसके पीछे भी कुछ और छोटी बातें पढ़ा था, जैसे मान लेते हैं कि तीन नहीं तेरह लिख लीजिए, ए और बी का स्क्वायर। अगर मैं इसमें बोलूं कि ए बी का स्क्वायर, ए बी का स्क्वायर का गुणांक क्या है तो क्या होगा बताइए? ए बी का स्क्वायर का गुणांक क्या होगा, कोफिशिएंट बताइए। ये छोटी बात है साथियों। मैंने ये भी बताया था कि जो वेरिएबल्स होता है यानी चर पद होते हैं, उनके साथ में जो भी नंबर लगा होता है यानी कांस्टेंट लगा होता है, वही क्या है, वही उसका गुणांक होता है। तो अगर इसमें हम ए बी का गुणांक की बात करें, आ, सबसे पहले पूजा मिश्रा जी ने जवाब दिया है, अनुपम दूसरे नंबर पर हैं और रश्मि सिंह तीसरे नंबर पर। ठीक है, तो थर्टीन है क्योंकि इनके साथ में लगा हुआ जो कांस्टेंट है वो वन थ्री थर्टीन है। ठीक है, आप लोग ये जानते हैं। तो जब इसका हम मल्टीपल करते हैं तो जो गुणांक होता है यानी कोफिशिएंट, आपने यहां से देखा, उसका गुणा अलग से करते हैं, समझ रहे हो ना। इसमें दो लोग हैं ब्रैकेट के अंदर, तीन प्लस नौ एक्स, ऐसे हैं कि जैसे कोई एक गार्जियन है, इनके दो लड़के हैं, हा? एक का नाम मोनू है, एक का नाम सोनू है। अब इसमें कोई मोनू सोनू होगा तो गरियाना नहीं है। तो अगर वो कुछ भी करेंगे तो एक बच्चे के लिए नहीं करेंगे, दोनों के लिए करेंगे, क्योंकि उनके लिए दोनों बराबर है। आप समझ रहे हो ना? हाँ, कुछ ऐसे भी हो अपवाद जो ना करते हो, बाकी हमें जहाँ तक लगता है कोई भी गार्जियन अगर करता है कुछ भी चीज़ तो सो सोचता है, कोशिश करता है कि दोनों के लिए हो। अगर किसी की दो बेटियां हैं, शादी में वो फोर व्हीलर कार दे रहा है अगर एक को, तो दूसरी को भी देता है, है ना? अगर नहीं देगा तो बात गड़बड़ हो जाएगी। तो वैसे क्या है, इसमें अगर हम मल्टीपल करेंगे तीन एक्स का स्क्वायर का तो दोनों में करेंगे, पहले तीन में करेंगे फिर नौ एक्स में करेंगे।
समझ रहे हैं ना? तो तीन एक्स स्क्वायर का गुणा तीन में करेंगे, इनको बगल में लाके निपटा लेते हैं ये ऐसे, ठीक है। नंबर का नंबर में मल्टीपल होता है तो तीन का तीन में हो जाएगा तो नौ हो जाएगा, और यक्स का स्क्वायर ऐसे ही रहेगा, ठीक है, नौ यक्स का स्क्वायर। सुमित पांडे को ब्लॉक करिए, सुमित पांडे, समझ पाए? इस पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है क्योंकि इसके साथ में कोई प्रकार का वेरिएबल्स नहीं है, तो वो नंबर पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो ये नाइन एक्स का स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ पे लिखेंगे। लेकिन अभी कहानी खत्म नहीं हुई, मैंने कहा था कि जब करेंगे तो दोनों में करेंगे, तो अब तीन एक्स का स्क्वायर का गुणा नौ एक्स में भी करेंगे, बीच में प्लस का साइन था तो प्लस वैसे ही लगा दिया जाएगा। क्लियर? किसी को कोई डाउट नहीं ना? आइए अब तीन एक्स का मल्टीपल करेंगे नाइन एक्स में, इतना ठीक है। तो साथ ही मेरे क्या करेंगे, तीन का गुणा नौ में करेंगे तो ये सत्ताईस हो जाएगा, और ये यक्स का स्क्वायर है, ये यक्स का पावर वन है, तो ये क्या होंगे आपस में जुड़ जाएंगे। क्या जुड़ेंगे? घातांक जुड़ जाएंगे। मैंने बताया था कि गुणा करने पर घातें जुड़ जाती हैं, मल्टीपल करने पे जो उनकी पावर होती है आपस में ऐड हो जाती हैं। तो ये एक घात और ये दो घात जुड़ के तीन घात हो जाएगी, तो सत्ताईस एक्स का पावर तीन आएगा। ये इसका फाइनल आंसर होगा। अच्छा, इसमें कितने लोग ऐसे हैं जो इसको पहले से जानते थे, ऐसे कर लेंगे? कितने लोग हैं, ईमानदारी से बताना। अगर आप जानते थे तो आप यस लिख के कमेंट करिए, और नहीं जानते थे तो नो लिख के कमेंट करिए, जल्दी करिए। ठीक है, इतना हो गया। इसको हम दोबारा से इसलिए पढ़ा रहे हैं क्योंकि ये टॉपिक थोड़ा सा अलग है और ये बच्चों को, साथी जो हमारे जुड़े हैं उनको थोड़ा कम समझ में आता है। अभिनीश पटेल नहीं जानते थे how to position flask, क्या लिखे हैं भाई, इंग्लिश तो मुझे आती नहीं है। हाँ, इनका नाम है इतना खतरनाक। ठीक है, जिनको भी नहीं आती वो सीख जाएंगे, बिल्कुल दिल थाम के बैठिए, सब आएगा, टेंशन मत लीजिए, बस एक उम्मीद बना के रखिए, है ना, समझ रहे हो ना, उम्मीद जिंदा रहनी चाहिए बस। हौसलों के तरकस में कोशिशों का तीर जिंदा रखना, हौसलों के तरकस में कोशिशों का तीर जिंदा रखना, और हार जाना चाहे सब कुछ जिंदगी में, हार जाना चाहे सब कुछ जिंदगी में, लेकिन सिर्फ एक बार, सिर्फ एक बार जीतने की उम्मीद को जिंदा रखना, और एक ही उम्मीद पे सब कुछ मिल जाएगा। आइए इधर साइड में आइए। हम्म, तो ये हो गया यक्स का पावर माइनस का फाइव। अगर इसका मल्टीपल कुछ ऐसा हो रहा है तो क्या आप लोग कर लेंगे? क्या आप लोग कर लेंगे बताइए?
रश्मि सिंह, ठीक है, अब तो समझ में आ गया। नरेश, बहुत अच्छे। देखिए आप लोग क्लास को लाइक नहीं कर रहे हैं, ये धोखा है सिर्फ, इस महीने लगातार धोखा मिल रहा है। क्यों भाई, आप लोग को क्या चाहिए? फटाफट क्लास को लाइक जरूर करिए आप लोग, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं चलने वाला है। देखिए इसको भी ऐसे ही करेंगे, पहले x का पावर फाइव का मल्टीपल इसमें करेंगे, फिर x का पावर ये माइनस फाइव का मल्टीपल इसमें करेंगे। तो x का पावर माइनस का फाइव इंटू यक्स, ये आप सबको अच्छे से पता है कैसे क्या होता है, समझिए। ठीक है, इसकी घात एक है, आपको पता है गुणा करने पर घातें जुड़ जाती हैं, गुणा करने पर घातें क्या होती हैं, जुड़ जाती हैं। तो साथियों ये यक्स का पावर माइनस का पाँच और ये इसमें वन जुड़ जाएगा, तो यक्स का पावर माइनस फोर आएगा। क्या आएगा, एक्स का पावर माइनस का फोर आएगा। ठीक है, क्लियर। तो ये हमने मल्टीपल इसमें किया तो यक्स का पावर क्या आया, फोर आया, और वो प्लस माइनस किसमें, माइनस में आया, याद रखना। अभी सिर्फ और सिर्फ इसका मल्टीपल सिर्फ इसमें हुआ है। अब यक्स का पावर फाइव का मल्टीपल इसमें भी करेंगे, अगर किसी को समझ में आ गया तो जल्दी बता दो। हाँ, इसमें भी करेंगे, ध्यान से देखना। जब इसका मल्टीपल दो में करेंगे तो ये हो जाएगा दो एक्स का पावर माइनस फाइव। बीच में जो प्लस का साइन या जो भी साइन था इसके साथ में, इसके पहले प्लस था दो, इसके पहले भी प्लस था, इसलिए यहाँ प्लस रहेगा, तो टू एक्स का पावर माइनस फाइव आया समझ में, क्लियर। उसके बाद आगे समझना, ये तो इसका मल्टीपल इन दोनों में हो गया बारी बारी, लेकिन अभी वन भी तो बचा है, वन से भी पूरे में सब में बारी बारी से गुणा करेंगे। ठीक है, तो वन का मल्टीपल एक्स में करेंगे तो साथ ही मेरे यक्स हो जाएगा, वन का मल्टीपल टू में करेंगे तो ये टू हो जाएगा। अब आप लोग मुझे ये बताओ, क्या इनमें कोई सजातीय पद हैं जिनको जोड़ा घटाया जा सकता है? बताइए, क्या इनमें कोई सजातीय पद हैं जिनको जोड़ा घटाया जा सकता है? आ, कमेंट में सबका देख रहा हूँ, ये छोटका सा मोबाइल लिया हूँ, ये किसी में दिख रहा है। सुमित, दीपेंद्र, है कोई? बोलो फटाफट बताओ। नहीं ना, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कोई नहीं है, क्योंकि इसकी घात अलग है, इसकी भी अलग है, इसका अलग है, सब अलग अलग है। ये तीर गांव मीर गांव जा रहे हैं, ये कहीं कुछ नहीं जुड़ने वाले, ये आंसर हो जाएगा बस। सुमित क्या जुड़ेगा बताइए? अर्चना देवी, ये क्लास में ही प्रैक्टिस होता है, ये प्रैक्टिस ही हो रहा है, ठीक है, इसी में सब हो जाता है क्लास में, अलग से कुछ नहीं करना पड़ता है, इसी में प्रैक्टिस हो जाएगा। नेहा वर्मा, ठीक है नेहा, बहुत अच्छे, कोशिश करते रहिए, बस कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, बस एक बार ट्राई करते रहिए, हर बार बार, एक बार फेल हो जाएंगे दोबारा ट्राई करना नहीं भूलना। फेल का मतलब क्वेश्चन गलत हो जाए तो।
तो आगे बढ़ा जाए फिर। हाँ, इसमें कुछ अलग तरह के भी प्रश्न करना चाहिए। थोड़ा सा रुकना, मैं कुछ क्वेश्चन देखता हूँ जो आपके काम के हैं। सजातीय विजातीय पर तो कल देखा ही था। अमित सिंह बच्चा आप ही की सरकार बनने वाली है बाबू, आप ही की बनेगी। हाँ बस आप दोबारा मत पूछना। चलो आ, इसमें बहुत छोटे छोटे क्वेश्चन दिए गए हैं, बहुत छोटे छोटे दिए। हम्म हाँ, अगला चैप्टर में सर्कल चलेगा। चैप्टर नंबर टेन में आ, सर्कल और लाइन, सरफेस वगैरह जो है ये सब पढ़ाया जाएगा। ठीक है, आइए अब हम बात करते हैं। जैसे मैंने लिखा तीन एक्स का स्क्वायर प्लस नौ और प्लस यक्स का स्क्वायर, ये कितना पदीय है बताइए? ये कितना पदीय बहुपद है? तीन पदीय है, द्विपदीय है या पांच पदीय है? फटाफट बताइए। अगला ये भी बताइए कितना पदीय है, x plus one plus y plus z, फटाफट बताइए। सुरेश चंद्र, प्रीति देवी, हाँ हाँ मैं सबको देख रहा हूँ, सबको देख रहा हूँ, सबको देख रहा हूँ, सब लोग अच्छे लग रहे हो, मुंह धुल के बैठे हो, चलो कोई दिक्कत नहीं। हम्म आ, गुलशन बोल रहे तीन है। ठीक है, देखिए इसमें ये दोनों सजातीय पद हैं क्योंकि इनकी घातें बराबर हैं और चर भी बराबर हैं, तो ये आपस में जुड़ जाएंगे। तो भाई साहब अगर ये जुड़ेंगे तो ये हो जाएंगे फोर एक्स का स्क्वायर और प्लस का नाइन। अब इसमें कुछ नहीं हो सकता है, इसमें कुछ नहीं हो सकता, ये जुड़े घटेंगे नहीं, यही क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। मैंने उस दिन बताया था कि जो लोग उम्र में और क्या जाति में, धर्म में, सोच विचार में और बहुत सारी एक्टिविटी हैं जो मैंने बताया था, कुछ कॉमन होते हैं उन लोगों में दोस्ती हो जाता है, प्यार हो जाता है, मोहब्बत हो जाती है, बताया था ना। तो वैसे इनमें है, आपस में मिल घुल जाते हैं, तो कुछ ऐसे ही है, समझ रहे हो ना आप। इनकी घातें बराबर हैं, इनके चर बराबर हैं, तो ये आपस में जुड़ जाते हैं। मैं और तुम ये मिलके क्या हो गए, हम हो गए, समझ रहे हो, ऐसे। लेकिन ये नहीं, ये जाति धर्म, इनके संस्कार, इनके वेशभूषा सब अलग अलग हैं, क्योंकि ये एक्स है, वाई है, जेड है, सब अलग अलग है। ये वन एक नंबर अलग है, ये जुड़ेगा नहीं, तो नहीं जुड़ेगा, कुछ नहीं होगा, तो तीन एक चार पदीय है, तो ये क्या है, चार पदीय है, जिसे चार पदीय नहीं क्या बोलेंगे, चतुर्थ पदीय ना, समझ में आया ना। ये क्या है, चार पदीय व्यंजक है, जिसे एक प्रकार से चार पदीय या छह पदीय नहीं बोलते हैं, तीन पद तक त्रिपदीय बोलते हैं, उससे ज्यादा अगर होता है बहुपद बोलते हैं। ठीक है, क्या है, पॉलिनोमियल है, इंग्लिश में पॉलिनोमियल बोलते हैं।
सबको समझ में आ रहा है ना? कुछ दिमाग में घुस रहा है कि नहीं? थोड़ा बहुत बुझा रहा है कि नहीं? हुँ? अगर बुझा रहा है तो बताइए। हाँ हाँ आ रहा, समझ में आ रहा है। चलिए आगे बात करते हैं। इधर साइड में आइए और देखते रहिए। मुझे लगता है कि आप लोग ये समझ गए होंगे। तो इसमें अगला क्या है? तल, तलखंड, रेखा बिंदु, ये सारी चीज़ें हैं। ये कौन सी मुसीबत आ गई भाई? हाँ, इनको वॉइस क्लियर नहीं आ रही, मुझे तो सब सुनाई पड़ रहा है, सब क्लियर है। सुमित अपना कान में थोड़ा तेल और डाल लो, खोद लो, डंडा वंडा डाल के थोड़ा सही कर लो। हाँ चलो आएगा, चलो चलो ठीक है ठीक है। हाँ तो एक बात ये बताइए, और one upon five x Y का स्क्वायर, ठीक है, प्लस वन अपान थ्री और ये एक्स का स्क्वायर वाई और इसके साथ में मान लो यक्स भी, तो इन दोनों को जोड़ेंगे घटाएंगे या जो भी करेंगे तो कितना आएगा बताइए। ये क्वेश्चन है, कितने लोग हैं जो इनको कर लेंगे? बहुत ही सिंपल सा है, इसमें कुछ है नहीं ज़्यादा, लेकिन जो हम बता रहे हैं वही है बस। बताइए। आंकड़ों का प्रबंधन, पिक्टोग्राफ भी पढ़ा था, इसके पीछे परसेंटेज भी पढ़ा है, अब रिवीजन ही करना है, ठीक है। एक दो चैप्टर बचा है उसको करवा के सिर्फ और सिर्फ रिवीजन करना है। देखिए मैं बताता हूँ, यहाँ आइए, ये तो सिंपल सा है, इसे वैसे ही लिख देंगे one upon five x Y का स्क्वायर प्लस इसमें यक्स का स्क्वायर है, नीचे भी यक्स है, ये आपस में कहीं एक प्रकार से तो कट जाएगा, वैसे कटता नहीं है, घातें घट जाती हैं, ठीक है, सही भाषा ये है। तो इसको ऊपर अगर हम इस तरह से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो सिर्फ यक्स बचेगा और वाई बचेगा, इनके हर बराबर नहीं है, हर बराबर कर लेंगे, मल्टीपल कर लेंगे, तिरछा गुणा कर लेंगे, ठीक है। ये ऐसे हो जाएगा, तीन का इसमें गुणा होगा, पाँच का इधर होगा, ये हो जाएगा कितना, तीन एक्स वाई का स्क्वायर और प्लस ये पाँच एक्स वाई, इनका आपस में क्रॉस मल्टीपल हो जाएंगे, ये पाँच तिहाई पंद्रह। अब इसके आगे ये जुड़े घटेंगे नहीं, क्यों नहीं जुड़े घटेंगे? क्योंकि इनकी घातें अलग अलग हैं, इनमें यक्स है वाई है, इसमें भी यक्स है वाई है, इसमें तो यक्स की घात वन है, इसमें भी वन है, लेकिन वाई वाला गड़बड़ कर रहा है, वाई वाला गड़बड़ कर रहा है, इसमें इसकी घात दो है पर इसके एक है, इसलिए ये आपस में नहीं जुड़े घटेगा, यही आंसर हो जाएगा, या फिर इसी पे छोड़ देंगे, ठीक है।
जल्दी करवा दें, ठीक है, बहुत जल्दी खत्म करवा देंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ओके। देखिए जब क्लास लाइव नहीं होती, अगर ये प्रीमियर वीडियो भी आता है, आपने देखा होगा, तो आपको देखना चाहिए। किसी भी तरह का वीडियो आ रहा है या क्लास आ रही, उसे आप इग्नोर ना करें, क्योंकि वो बड़ी मेहनत से बनाई जाती है। आपको क्या लगता है कि अगर लाइव नहीं है, अगर कभी वीडियो पब्लिक हो रहा है, तो क्या आपको लगता है कि वो वीडियो सिर्फ बटन दबा देने से बन जाता है क्या? अरे किसी ना किसी इंसान को आके यहाँ सारी एक्टिंग करनी पड़ेगी, तभी वीडियो बनता है। तो कोई वीडियो बनाएगा या लाइव करेगा, मेहनत तो उतना ही करना पड़ेगा ना। ठीक है, तो अच्छा एक और सवाल बताइए, सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या है? सबसे छोटी अभाज्य संख्या यानी प्राइम नंबर क्या है? पिक्टोग्राफ पढ़ाया गया था रश्मि जी अभी आ, शायद क्लास नंबर 24 या 23-24 में देख लीजिए, पढ़ाया गया था, पूरा चैप्टर एक ही वीडियो में पढ़ाया गया है। पिक्टोग्राफ का पूरा चैप्टर एक वीडियो में है, आप देख लीजिए उसे जाके। नेहा बता रही दो है, अनुपम का दो आ रहा है, और how to position फ्लास, इनका नाम है खतरनाक है, पढ़ना ही गलत है। चलो हाँ, तो सबसे छोटी जो अभाज्य संख्या वो दो है। जो लोग वन को बोल रहे हैं भैया ये बिरादरी के बाहर है, ये ना तो भाज्य है ना अभाज्य है, ठीक है, ये ना भाज्य है ना अभाज्य है, तो दो ही क्या है सबसे छोटी सम संख्या है। इसके बारे में और भी बहुत जगह सुनने मिलता है, पेपर में भी कभी-कभी आता है कहीं-कहीं। तो एक ऐसी संख्या है ना, जैसे रावण की नगरी में वो विभीषण जी थे, यानी राक्षस नगरी में होते हुए भी वो रामचंद्र जी की पूजा करते थे, श्री राम भगवान की पूजा करते थे, कुछ वैसे ही है। कैसे? क्योंकि ये सम संख्या है और अभाज्य भी है। बाकी कोई भी संख्या सम अगर है तो वो अभाज्य नहीं होती है, सभी सम संख्याएं भाज्य होती हैं, सिर्फ दो को छोड़कर। दो को छोड़कर बाकी सभी क्या होती हैं, सम संख्याएं भाज्य होती हैं, याद रखना, ठीक है। हाँ, तो मुझे लगता है कि इसमें सब बहुत कुछ हो गया, क्या और क्या किया जाए आगे। इस तरह के सारे पद आप लोग कर लेंगे, आ, सब कुछ कर लेंगे ना? देखिए समझिए, यहाँ पे इधर साइड में आइए, क्वेश्चन देखिए, एक बटा तीन यक्स का पावर पाँच वाई जेड, क्या ये जेड है, जेड फॉर जेब्रा, जेब्रा मतलब गधा। चलो हाँ, तो ये क्या है भैया, ये नाइन है, यक्स का पावर फाइव और वाई और प्लस ये है तीन। बताइए इसको अगर हम मल्टीपल करें तो कितने लोग कर लेंगे?
बोलिए कितने लोग कर लेंगे? अरे बोलो ना भाई, बोलो ना बाबू राजा, बोलो ना जल्दी जल्दी, चलो शर्माओ नहीं। आ, थोड़ा मैं इसको पिला देता हूँ, मतलब स्याही इंक। नरेश बाबू क्या चाहते हो तुम? दिल चाहते हो कि जान चाहते हो या दोनों चाहते हो? बोलो, क्या इतना परेशान हो? बोलो बोलो जल्दी बोलो। ये बड़ा बदबू करता है इसलिए मुंह बन रहा है। चलो ठीक है, इसको आप लोग कर लेंगे ना, एक्सरसाइज ही हो रहा है। चलिए ये एक्सरसाइज ही हो रहा है और कुछ नहीं है। देखिए इनका मल्टीपल करेंगे तो पहले नंबर नंबर का कर लीजिए। वन अपान थ्री का मल्टीपल नाइन में अगर करेंगे तो तीन से कट जाएगा तो सिर्फ तीन आएगा, ठीक है। तो याद रहे यहाँ पर फाइनल में तीन आएगा। और यक्स वाई जेड जो भी है इनको अलग से ले लीजिए, इनको अलग से ले लीजिए, इनका भी आपस में मल्टीपल कर दीजिए, ठीक है। तो इसकी घातें पाँच है, इसकी भी पाँच है, ये जुड़ जाएगा तो यक्स की घात दस हो जाएगा। ये वाई है, ये वाई है, वाई की घातें वन वन है तो इनकी घातें एक एक जुड़ जाएंगी तो वाई की घात दो हो जाएगा। और इसमें भैया कहीं जेड वर्ड तो है नहीं, ए चाचा ये था नहीं, है ना जेड इसमें, लेकिन इसमें नहीं है। तो ये जेड क्या होगा, ऐसे ऐसे इसके साथ में आ जाएगा, यानी फाइनल में आ जाएगा, आ, इसके बगल में लगेगा आ, ये, ठीक है। इसमें किसी को कोई मुसीबत कोई परेशानी नहीं ना? चलो ठीक है, ओके डन। तो ये तो अभी आधा हुआ, पूरा नहीं हुआ। अब पूरा भी कर लीजिए। इनका मल्टीपल पूरे का इस पूरे में हो गया तो इतना आ गया। क्यों आ गया? क्योंकि ये वन अपान थ्री था, ये सिर्फ नाइन था, ये नीचे ऊपर हुआ तो गड़बड़ हो गया, मतलब कट गया। अब ये बीच में प्लस का साइन है तो प्लस लगा दिया। इनको अलग कहीं निपटा लेंगे तो अच्छा रहेगा। सिर्फ तीन है ना, तो एक बटा तीन का गुणा तीन में करिए, ये तीन से तीन कट जाएगा, वन आएगा। यानी ये जो यहाँ पर वेरिएबल्स थे वो खत्म हो जाएंगे, सिर्फ इतना आएगा कांस्टेंट जितना है, यक्स का पावर फाइव वाई जेड। यहाँ यक्स की घातें दस हैं, यहाँ पर पाँच है, यहाँ वाई की घात दो है, यहाँ पर वन है, यहाँ जेड की घात वन है, यहाँ भी जेड की घात वन है। इन सभी की घातें आपस में बराबर नहीं है, इसलिए ये आपस में नहीं जुड़ेंगे, तो यही फाइनल आंसर हो जाएगा। समझ में आया ना? सभी को समझ में आ रहा है ना? तो इसमें मैं और क्या करवाऊं, मुझे लग रहा है कि इसमें बहुत कुछ हो गया है। हम्म, हाँ, आइए मैं घटाने वाला थोड़ा सा डिटेल में बता देता हूँ, क्योंकि ये है तो बहुत आसान, जो लोग को आता है उनका बड़ा बोरिंग भी लग रहा है, लेकिन जिनको नहीं आता ना उनके दिल का दर्द कोई सुनता नहीं है। मुसीबत ये है, वो अकेले में तड़पते रहते हैं, तड़पते रहते हैं, वो क्या कहते हैं ना, धोखा खाए हुए आशिक की तरह, कोई उनकी सुनता नहीं है, कुछ अच्छा लगता नहीं है। तो मैं उन्हीं के दुख दर्द को समझ के इसको बताने वाला हूँ। आइए देखिए, समझिए। देखिए, जैसे अगर मैं बोलूं सिंपल में कि पाँच यक्स से आप दो यक्स को घटाइए, इसका आंसर तो आप कहोगे तीन एक्स आएगा, सिंपल सा है। लेकिन आखिर तीन एक्स आएगा क्यों, कैसे आएगा, थोड़ा डिटेल में समझ लीजिए, बाकी बड़े-बड़े क्वेश्चन में आप कर ले जाएंगे। ये पाँच एक्स है ना, आखिर ये पाँच एक्स आया कैसे होगा बताइए, ये पाँच एक्स कैसे आया होगा? अगर हमने एक रोटी लिया है आटे वाली, सिंपल वाली, तो रोटी कैसे बनी होगी सोचिए भाई। एक रोटी कैसे बनती है? रोटी खाए हो सभी क्या? हम्म, क्या रोटी नहीं तो क्या मिट्टी खाते हैं? रोटी तो हर कोई खाता है। तो कैसे बनता है? अगर बहुत लंबी प्रक्रिया ना बताएं, सिर्फ गेहूं से शुरू करें तो गेहूं की पिसाई होती है, उसको गूंथा जाता है, पानी मिलाया जाता है, हाँ, पटका जाता है, बेला जाता है, और क्या क्या होता है, बहुत कुछ होता है, तब जाके पकता है, तब रोटी बनती है। तो उसी तरह से हम पाँच एक्स के बारे में बात किए कि ये कैसे आया। देखिए इसकी थोड़ी सी डिटेल में समझिए इसको, जो बताना चाहते हैं वो देखिए। पाँच एक्स का मतलब ये x plus x plus x plus x, आ, ये फाइव टाइम रहा होगा, जुड़ा होगा तब आया होगा। बोलिए हाँ, सही बोल रहा हूँ ना? ये ऐसे रहा होगा पांच बार, तो इसका मतलब ये है यक्स प्लस यक्स, इसको हम थोड़ा पिछले जन्म में ले चल रहे हैं। इसमें से माइनस का दो एक्स घटाना था, तो दो एक्स का मतलब यक्स प्लस यक्स दो बार, ठीक है। क्लियर हो रहा है ना कैसे आता है, क्यों आता है? अब समझिएगा। देखो भैया, अब इनका कोष्ठक ओपन कर देंगे, तीन हो गया, चार और ये पांच बार, ये माइनस का यक्स। याद रखना अगर ब्रैकेट के पहले माइनस होता है तो ब्रैकेट खुलने के बाद अंदर के जो भी टर्म्स हैं उनके साइन चेंज हो जाते हैं। ब्रैकेट खुलने के बाद अंदर के पदों के चिन्ह बदल जाते हैं। यहाँ पे प्लस था तो ये माइनस हो जाए, ये प्लस और ये minus, sorry minus plus cut गया, कैंसिल हो गया। आ, ये माइनस और ये प्लस हो गया, खत्म। भाई बचा ये तीन एक्स, तीन बार बचा है तो तीन एक्स हो गया, ये आंसर आ गया। आप डायरेक्टली इसको एक लाइन में भी कर सकते थे, लेकिन एक लाइन में नहीं इसलिए बताया क्योंकि मैं आपको समझाना चाहता था कि वास्तव में ये तीन एक्स आता कैसे है।
सभी को समझ में आया तो फटाफट क्लास को लाइक करें। जितने भी हमारे नए साथी आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। ये क्लास सप्ताह में तीन दिन, सोमवार, मंगलवार और बुधवार को यूट्यूब पर बिल्कुल फ्री लाइव होती है। आज बृहस्पतिवार है, फिर भी ये क्लास चल रही है क्योंकि बीच में गैप हो गया था एक दिन, काफ़ी दिमाग डिस्टर्ब था, बहुत सारी मुसीबतें थी, पर्सनल प्रॉब्लम थी, मैं क्या बताऊं, बताने में भी शर्म है ना। तेरी बेवफाई का शिकवा करूं तो मेरी मोहब्बत की तौहीन होगी। सुने हो कि नहीं आप लोग? तो बस वही हाल है, इसलिए नहीं बता रहा हूँ। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिलहाल इतना हो गया, इतना हो गया ना। अच्छा, कुछ मजे वाला चीज नहीं आ रहा आज, मजे वाला दिमाग नहीं आ रहा इस समय, इसलिए नहीं आ रही मजा क्लास में। अच्छा, मुझे गाना भी अच्छा आ गया क्या? थोड़ा शर्म लग रही थी इसलिए इधर मुंह करके गया हूँ। आ, तो ये हो गया, ठीक है। अब हम बात करते हैं, थोड़ा सा पीछे चलते हैं, जो मैंने पढ़ाया था आप लोगों को उसके बारे में बात करेंगे। Zero point zero one into zero point zero zero one into zero point one two, इसका अगर सबका मल्टीपल करेंगे तो क्या आएगा बताइए, जल्दी बताइए क्या आएगा, कितना आएगा? देखिए इनका मल्टीपल करेंगे तो कैसे आएगा, सुनिए समझिए। यहाँ पर वन है, यहाँ पर वन है, यहाँ पर वन टू ट्वेल्व है। अगर हम दशमलव को हटा दें तो हमें कुछ ऐसे ही मिल रहा है, मिल रहा है ना। सबका मल्टीपल करेंगे तो वन टू ट्वेल्व आएगा, बारह आएगा। तो इसका आंसर जो भी आएगा फाइनल में इतना आएगा, लेकिन ये कंप्लीट नहीं क्योंकि इसमें दशमलव भी लगा है। दशमलव यहाँ पर दो अंक पर है, यहाँ पर तीन अंक पर है, यहाँ पर दो अंक पर है। तो साथ ही मेरे ये दो अंक, ये तीन अंक और ये दो अंक जुड़ जाएगा तो दो दो चार तीन सात, कितने पर? सात अंक पर डेसिमल लग जाएगा, सेवन डिजिट पर डेसिमल लग जाएगा। याद रहे यही चीज इसमें मेन है बस। तो सात अंक पर दशमलव लगेगा, दो अंक पहले से दिया है, पांच अंक इसमें बना लेंगे, उसके लिए हम पांच जीरो लगा लेंगे यहाँ दशमलव लगा के। समझ में आया ना सभी को? इसका सबसे पहला सही जवाब दिया था, उनका नाम था नेहा वर्मा ना, इन्होंने दिया तो सही था लेकिन गलत। अनुपम मौर्य का सही है और डॉली राजपूत का पूरा गलत है। किसी का सिर दर्द कर रहा है, किसी की कोई और मुसीबत है, मतलब सारी प्रॉब्लम हमारे खोपड़ी पर रखना चाहते हो का? हम्म, क्या करें?
तब तो डॉक्टर लोग बेरोजगार हो जाएंगे। हाँ, सिर दर्द कर रहा है तो डॉक्टर के पास जाइए, दवाई लीजिए। दर्द करने वाला कोई काम मत करिए, सावधान रहिए, सुरक्षित रहिए। और क्या कहें। चलिए तो ये हो गया। अब इसमें रिवीजन ही करना है क्योंकि पढ़े आप लोग बहुत कुछ हैं। अगर हम पिक्टोग्राफ के क्वेश्चन देंगे तो काफ़ी लंबा हो जाएगा क्वेश्चन, छोटे-छोटे क्वेश्चन देते हैं। ये बताइए कि 700 का जो 35 है वो कितना परसेंट है? बताइए, फटाफट बताइए, जवाब दीजिए, फटाफट दीजिए। 700 का 35 कितना प्रतिशत है? सबसे पहले जो जवाब देगा उसे एक इनाम मिलेगा, तुरंत मिलेगा, सरप्राइज, फटाफट नगद मिलेगा, कोई उधार नहीं। चलिए जल्दी करिए, कोशिश करते रहिए, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं, है ना। लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। बस आप एक बार, सिर्फ और सिर्फ एक बार कोशिश करिए। सबसे पहले कोई बताया? कोई नहीं बताया, अभी सब सो रहे हैं। आ, सपना राठौर बता रही, मुझे ना लग रहा है कि इनका सही है। तो भाई सही है का? बहुत अच्छे, वेरी गुड। संगीता औरंग क्लाफेच, मेरे को फॉलो करो। अच्छा, मतलब किसी के पास अब कोई काम नहीं बचा दुनिया में, इनको फॉलो करो सब लोग, बस ऑर्डर है ये, ये इनका ऑर्डर है, मतलब मेरा नहीं। पाँच परसेंट, ठीक है। देखिए इसको करने का दो तरीका है, इसको करने का दो तरीका है। पहला एक छोटा सा तरीका है छोटे से सवाल के लिए, और दूसरा एक स्टैंडर्ड तरीका है जो सब में लगेगा हर जगह। तो मान लीजिए कि हमें नहीं पता ये कितना परसेंट है, हम मान लेते हैं कि 700 का यक्स परसेंट है कितना, 35, क्योंकि हमें नहीं पता था कितना है तो हमने यक्स मान लिया। तो अब ये 700 यक्स परसेंट, परसेंट हटाएंगे, जब चिन्ह हटाते हैं तो 100 से भाग हो जाता है, बराबर 35, दो जीरो से दो जीरो कट गया, तो सेवन यक्स बराबर 35। यहाँ से यक्स बराबर निकालेंगे तो ये पैंतीस बटा सात आएगा, बराबर में 5 आएगा। यहाँ पर परसेंटेज का चिन्ह लगाना नहीं भूलना, ठीक है, परसेंटेज का चिन्ह लगाना नहीं भूलना। लिख लीजिए फटाफट।
तो ये छोटी छोटी जो बातें हैं ये आपको तैयार रहनी चाहिए जिससे आप कुछ बेहतर कर सकें। ठीक है, ओके डन। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ तो ये बताइए 0.25, क्वेश्चन ध्यान से देखिए, 0.25 को प्रतिशत में बदलिए। चल भैया रेडी, इसको परसेंटेज में बदलिए, कैसे होगा? रोशनी कुमारी बताइए, जब आप दीजिए फटाफट, कितना होगा, कैसे होगा? आ, शबनम बानू, ये 345 कहाँ से आया, कौन सी दुनिया से? हम्म, जल्दी करिए। आ, सबसे पहले रिहान सिद्दीकी का आया था, लेकिन इनका मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, क्यों कुछ गड़बड़ लग रहा है इनका, पूरा गड़बड़ है। चलिए ठीक है, आइए, ये 25% आएगा, बिल्कुल सही है। आ, पहले इसमें से हम दशमलव हटाएंगे तब 100 से भाग हो जाएगा। अब हमें क्या करना है, इसको परसेंटेज में बदलना है। तो साथ ही मेरे मैंने बताया था कि अगर आपको कभी भी परसेंटेज का चिन्ह लगाना है तो दिए गए नंबर को 100 से मल्टीपल करते हैं, 100 से इसको क्या करेंगे, गुणा कर देंगे ऐसे। अब इनको हल कर लीजिए तो 100 से 100 कट जाएगा, ये 25 बच जाएगा, सीधा सीधा ये हो गया। ये क्या आ गया, आंसर आ गया। महात्मा गांधी जी प्रणाम, आ गए आप, बहुत अच्छी, बहुत अच्छी बात है। आजकल लोग बड़े हिंसक हो गए हैं। चलिए ठीक है, तो समझ में आ गया सभी को। 3/8 को प्रतिशत के रूप में चेंज कीजिए भाई, बुरा नहीं मानना, ठीक है। 3/8 को परसेंटेज में बदलिए, जल्दी करिए, बताइए। हीरा मिश्रा, हम्म, थ्री अपॉन एट को परसेंटेज में कैसे बदलेंगे? चलिए हम सिर्फ और सिर्फ काम की बात करते हैं, फालतू का टाइम नहीं। देखिए साथी मेरे, मैंने बताया था कि परसेंटेज में बदलना है, अगर परसेंटेज का चिन्ह लगाना है तो हमेशा 100 से मल्टीपल करना है, तो इसको 100 से क्या करेंगे, गुणा कर देंगे। अब इनको काटे पीटेंगे, जो कटे पीटे काट दीजिए आप, आप इतने तो समझदार हैं ही, हम्म, काट दीजिए। किससे कटेगा ये भाई, 4 से काट दो, 4 दूना 8, और ये 25 आएगा। फाइनल में ये सेवेंटी फाइव अपान टू आएगा।
परसेंटेज में बदलना है यानी प्रतिशत का चिन्ह लगाना है। हम्म, क्या करना है? प्रतिशत का चिन्ह लगाना है। तो seventy five upon two percentage नहीं लिखेंगे क्योंकि ये एक अनुचित भिन्न है, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है, इस तरह से आंसर नहीं लिखा जाता है। इसे हमेशा या तो मिक्स्ड फ्रैक्शन में लिखते हैं या फिर प्रॉपर फ्रैक्शन में लिखा जाता है। ठीक है, तो मिक्स्ड फ्रैक्शन में लिखेंगे तो thirty seven into one upon two आएगा, thirty seven into one upon two percentage ये आंसर आएगा। अब ये कैसे मैंने कर दिया, जिनको बेसिक नहीं आता है वो जरूर देखें। जैसे कुछ लोग आर्डर दे रहे हैं फिर से बताओ फिर से बताओ, मतलब मैं जब बता रहा हूँ तब इनका बुद्धि घास चरने गई है। हम्म, जब मैं बता रहा हूँ तो इनकी बुद्धि घास चरने गई है, अब फिर से बताओ इनका आर्डर है बस। तो मैं तो ऐसे पागल हो जाऊंगा, आधा पागल तो पहले से हुआ हूँ। हम्म, तो ये सबको समझ में आया ना? हम्म, आ, इसके बाद हम लोग क्या कर रहे थे, कुछ जो जो पढ़े हैं उसी के बारे में चर्चा करेंगे। आ, ये बताइए, एक ही शब्द में बताइएगा, एक ही बार में बिना कुछ करे। बीस अट्ठाईस पैंतीस एक सौ पाँच, क्वेश्चन देखिए, बीस अट्ठाईस पैंतीस और एक सौ पाँच का एलसीएम, एलसीएम क्या होगा? फटाफट जल्दी से जवाब दीजिए। पहला ऑप्शन है तीन सौ होगा, दूसरा ऑप्शन है चार सौ बीस होगा, तीसरा है कि सात सौ पैंतीस होगा और चौथा ऑप्शन है जीरो होगा। बताओ कितना आएगा? इन सभी नंबर्स के अगर हम एलसीएम निकालें, लीस्ट कॉमन मल्टीपल, तो क्या आएगा? जल्दी करिए, फटाफट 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 बताइए। कोशिश करते रहिए। देखिए बिल्कुल कोशिश करना कभी बंद नहीं करना। जिंदगी में कभी कोई इंसान पूर्ण नहीं होता है, वो मरते दम तक सीखता है, है ना? कहते हैं कि जितनी अकल बादाम खाने से नहीं आती ना, उतनी अकल इंसान जब जिंदगी में फेल होता है, ठोकर खाता है, तब आ जाती है। इसलिए ठोकर कब खाओगे? जब आप कोशिश करोगे। हर क्षेत्र में कोशिश करो, हर जगह कोशिश करो, हिम्मत नहीं हारना कभी। हाँ, चाहे ठोकर खाओ, चाहे धोखा खाओ, चाहे लात घूसा खाओ, कुछ भी खाओ, लेकिन कोशिश करते रहो। चलिए, कोशिश करने का मतलब ये नहीं कि तुम गलत काम करो, मतलब अच्छे काम की कोशिश करो। तो इसका आंसर कोई बताया? सबसे पहले इसका आंसर अगर किसी ने बताया है तो उनका नाम है नेहा वर्मा। नेहा के बाद हीरा मिश्रा बताए हैं, लेकिन इनका तो आसमान में उड़ रहा है, इनका आंसर गलत है, इनका सही है। ठीक है नेहा जी, बिल्कुल सही आपका आंसर है। इसका आंसर आएगा चार सौ बीस, चार सौ बीस आएगा।
अच्छा, एक आप लोगों से सजेशन चाहिए था, पूछना चाहते हैं, आप ध्यान से सुनिएगा दिल थाम के। हमारे एक दोस्त जी हैं कृष्णा कुमार जी, उनकी एक बड़ी बुरी कहानी है। हाँ, मतलब एक बड़ी बुरी कहानी, मतलब ऐसा है कि उनका दौर जो इस समय टाइम चल रहा है बड़ा बुरा चल रहा है। एक्चुअली वो बड़े लंबे प्रेम कहानी में पड़े थे और उनके साथ कुछ गड़बड़ हो गया है। स्टोरी मुझे बहुत कुछ सिखाई, मैंने सुना। तो क्या आप लोग चाहते हैं उनकी दर्द भरी प्रेम कहानी हम संडे को सुना दें आपको? क्या बताइए, आप लोग चाहते हैं कि उनकी दर्द भरी कहानी, मतलब दर्द भरी धोखा वाली प्यार कहानी वाली कहानी आपको सुना दें, उससे आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। हाँ, चाहते हैं तो बोलिए हाँ, नहीं तो नहीं। संडे को, रविवार को सिर्फ पढ़ाई नहीं होगी, सिर्फ वही होगा। तो कितने लोग सुनना चाहते हैं? जो जो सुनना चाहते हैं बोले यस, और जो नहीं सुनना चाहते वो नो। तो भाई कितने लोग यहाँ पे किस किस कैटेगरी के हैं, अपनी अपनी थॉट बताइए फटाफट। इसमें मुझे जहाँ तक लग रहा है सब सुनना चाहते हैं, बस एक है रोशनी कुमारी, इन्हीं का ना है। देखिए, कुछ भी चीज़ अच्छा है या बुरा है, वो मतलब सुख देने वाली या दुख देने वाली, सब चीज़ सुनना देखना चाहिए, उससे बहुत कुछ सीख मिलता है। समझ रहे हैं ना? जो दो दिन लाइट नहीं आती ना, तीसरे दिन आती है तभी लाइट का मज़ा आता है। तो वैसे ज़िंदगी में अगर निरंतर सुख सुविधाएं मिल रही हैं, सब कुछ अच्छा हो रहा है, तो उसका थोड़ा महत्व कम समझ में आता है। लेकिन अगर कुछ गड़बड़ हो गया अचानक और फिर अच्छा होता है ना, तो बड़ी मज़ा आती है। हम्म, होता है ना? तो ये सारी चीज़ें आप समझ गए। इसमें हम रिवीजन करवा रहे हैं क्योंकि हम सब पढ़ा चुके हैं। कल एक नया चैप्टर पढ़ाएंगे, कल एक नया चैप्टर पढ़ाएंगे। हम्म, तो आप लोग ये बताइए, जो फ्रैक्शन का एलसीएम एचसीएफ बताया था, क्या आप जानते हैं, भूल गए कुछ? ये रिवीजन है अभी। हाँ, तीन बटा पाँच व सात बटा नौ का एचसीएफ बताइए, जल्दी बताइए क्या आएगा फटाफट, रिवीजन हो रहा है। हम्म, बताइए फटाफट बताइए। ये क्वेश्चन है, क्या अड़तालीस संख्या पच्चीस का अपवर्त्य है? बोलिए यस या नो, ईमानदारी से।
जी बिल्कुल, रेहान सिद्दीकी जी बिल्कुल सीखने को मिलेगा, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अगर आप किसी लाइन में जा रहे हैं, हाँ, किसी लाइन में कहीं जा रहे हैं कुछ भी लेने, मान लो राशन लेने जा रहे हैं, आजकल तो यही मिल रहा है हर जगह, हाँ, पे चर्चा करेंगे तो कुछ लोग गाली भी देंगे, छोड़िए। अगर आप कहीं भी किसी लाइन में जा रहे हैं और उसमें आगे वाला गड्ढे में गिर गया, उसको तो दर्द हुआ, तकलीफ हुई, वो गिर गया गया, लेकिन आपको सीखने को मिला ना, सीखने को मिला ना कि वो गिरा इस पे गया तो आप मत जाइए उस रास्ते पे, है ना। वैसे अगर आप किसी की कहानी सुनेंगे तो वो तो गिरा, वो तो गया, लेकिन आप तो संभल जाएंगे ना, आप तो संभल जाएंगे ना, है ना, ये चीज़ है। हाँ, मैंने इसका आंसर पूछा था, इसका अपवर्त है या नहीं है। तो देखिए अपवर्त क्या होता है इसके बारे में बहुत डिटेल में बता चुका हूं। इसका आंसर है नो, क्योंकि 25 से 48 कंप्लीटली डिवाइड नहीं है, इसलिए ये इसका अपवर्त नहीं है। अपवर्त को शायद मल्टीपल बोलते हैं इंग्लिश में ना, हाँ मल्टीपल बोलते हैं इसको इंग्लिश में, मैंने बताया है, क्योंकि हिंदी में बहुत से साथी हैं जो हिंदी भाषी राज्य से नहीं है, उनको नहीं समझ में आता है। क्लास में तो ऑल इंडिया के बच्चे जुड़ते हैं। हम्म, चलिए एक बात बताइए, फैक्टर पे चलते हैं, वो बताइए अपवर्तक, अपवर्तक बताइए। क्वेश्चन है ये छोटा सा है एकदम, क्योंकि हम सिर्फ आपको कॉन्सेप्ट सिखाते हैं, बाकी कहानी आप खुद कर लोगे। हाँ, सिर्फ नींव मजबूत होनी चाहिए। बताइए पंद्रह के सभी अपवर्तक बताइए, फटाफट बताइए जल्दी। अपवर्तक सही लिख रहा हूं गलत? हाँ, इनके सभी फैक्टर बताइए एक प्रकार से, जिसे हिंदी में एक और भाषा में विभाजक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? विभाजक बोलते हैं। जल्दी करिए फटाफट। नहीं हाँ जी बिल्कुल आप गलत दिशा में जा रही हैं, अब की बार तो धोखा हो गया, अब की बार तो गलत है आपका, जितना बताया गलत है। हम बात कर रहे हैं अपवर्तक की। क्या बात कर रहे हैं? अपवर्तक की बात कर रहे हैं। अपवर्तक का मतलब आप नहीं समझ पाए मुझे लगता है। एक तीन पाँच पंद्रह पता नहीं, कामा वामा लगा के लिखिए तो समझ में आए, हवा में मत लिखिए। एक तीन पंद्रह, अच्छा ये आ रहा शिल्पा केसरवानी जी का। आ, ठीक है, लगभग सही है काफ़ी हद तक। देखिए अपवर्तक यानी विभाजक, इसका मतलब ये है कि एक ऐसी संख्या जो इस दी गई संख्या को पूरी तरह से विभाजित करेगी, कंप्लीटली डिवाइड करेगी, वो अपवर्तक है। तो जो लोग पंद्रह का अपवर्तक पैंतालीस बता रहे हैं महानुभाव, क्या पैंतालीस का भाग पंद्रह में जाएगा? अरे मतलब सही से जाएगा ईमानदारी से कि ज़बरदस्ती ले जाओगे? नहीं जाएगा ना, तो वो है नहीं, ठीक है। तो इनके अगर हम अपवर्तक की बात करें फैक्टर की, तो वन होगा, थ्री होगा, फाइव होगा, अगर और थोड़ा सा प्यार से बात करें तो ये भी हो जाएंगे, मतलब चार है। समझ में आया ना सभी को? सभी को समझ में आया? ये रिवीजन आज अभ्यास प्रश्न वाली क्लास ही है। कुछ लोग कहते हैं कि अभ्यास प्रश्न नहीं करवाते हैं, अगर आप सारी क्लासें देखोगे ना आपको सारे अभ्यास हो जाएंगे। हम्म? एक छोटा सा सवाल बताइए, सत्रह डेसीमीटर में कितना सेंटीमीटर? बोलिए। क्वेश्चन है सत्रह डेसीमीटर, इसमें कितना सेंटीमीटर है? बोलिए। ये सब भी इसमें मैं पढ़ाया हूँ, जो मैं पढ़ाया हूँ वही मैं पूछ रहा हूँ। पांडे जी मुझे लगता है कि आप पढ़ने नहीं आते हैं, आपकी इच्छाएं कुछ और कह रही हैं, हाँ, लेकिन आप कहीं गलत जगह आ रहे हैं। नाम, लिखावट, बनावट, बातचीत, ये मुझे लग रहा है इससे कि आप पढ़ने नहीं आते। तो यहाँ पर पढ़ने जो आते हैं उनका स्वागत है। बस बताइए, डेसीमीटर को सेंटीमीटर में बदलना है। आ, इसका सबसे पहला जो जवाब है वो अगर किसी ने दिया है तो वो माहिरा पंडित ने दिया है। ठीक है माहिरा। सुजांती देवी, सी एल प्रजापति। देखिए साथियों, सेंटीमीटर से डेसीमीटर में नहीं, डेसीमीटर से सेंटीमीटर में बदलना है। इसका फार्मूला है, कहानी एक मैंने बताया था, आ, मिली सेंटी डेसीमीटर, मिली फिर सेंटी फिर डेसी तब मीटर, हाँ? यानी सेंटीमीटर के नीचे आता है डेसीमीटर। ये इतने तो होते हैं, मिली सेंटी डेसीमीटर। इसके नीचे क्या होता है? डेका, हेक्टो, किलो, ये होता है ना। हमें क्या करना है, हमें मेरे साथी डेसीमीटर को सेंटीमीटर में बदलना है। तो डेसीमीटर कहाँ गया? ए भाई निकल निकल निकल, ये है डेसीमीटर। डेसीमीटर को सेंटीमीटर में बदलना है, यानी हमें ऊपर जाना है, नीचे से ऊपर जाना है। तो ये दोनों बगल बगल में पड़ोसी हैं। ऐसी स्थिति में वन के बाद एक जीरो जरूर लगाते हैं अगर ये बगल बगल होते हैं। ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि एक डेसीमीटर में दस सेंटीमीटर, अब इसे याद कर लेना और क्या बताऊं। बाकी अगर आपने जी, जीरो लेवल मैथ पढ़ा होगा, BASIC_MATH, मैंने वहाँ बहुत डिटेल से बताया। एक डेसीमीटर में दस सेंटीमीटर होता है, ठीक है, कितना होता है? दस होता है, मिली सेंटी डेसीमीटर। लेकिन हम लोग कर क्या रहे हैं, एक मिनट रुकिएगा थोड़ा। मिलीमीटर, सेंटीमीटर, डेसीमीटर ना, फिर मीटर। हमें डेसीमीटर से सेंटीमीटर में आना है। एक मिनट थोड़ा सा रुकिए। ये सेंटीमीटर है ना, साफ साफ तो लिखा है नहीं, ये डेसीमीटर, नीचे को आना है, सॉरी ऊपर को जाना है भाई। अच्छा, डेसी से सेंटीमीटर में जाना था। मेरा दिमाग भी थोड़ा कम काम कर रहा है आजकल, थोड़ा हैंग कर रहा है। एक मिनट रुक जाओ, ये सही लिखा है ना, थोड़ा सा रुकिए। डेसी से सेंटीमीटर, हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक है, ये सही है, कुछ भी गड़बड़ नहीं है। तो सत्रह डेसीमीटर में भाई मेरे सत्रह गुणे दस बराबर एक सौ सत्तर सेंटीमीटर आएगा। कितना आएगा? एक सौ सत्तर सेंटीमीटर। दिमाग थोड़ा हैंग कर रहा है, इस वजह से थोड़ा डिस्टर्ब हो जाता है कभी-कभी। तो सभी समझ गए ना, तो ये बातें हो गई ख़त्म।